Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the bio and civil junctions पर मैं Aamir Siddiqui हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं दोस्त आप लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे, स्वस्थ और अपनी पढ़ाई में रिवीजन के कार्य में जबरदस्त तरीके से लगे होंगे। आप सभी का केवीएस के इस मॉडल पेपर में हार्दिक स्वागत है और अभिनंदन है। दोस्तों, इस मॉडल पेपर के माध्यम से आज हम सभी लोग फिर से एनसीईआरटी के वो 35 टॉपिक जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हैं और एनसीईआरटी में मेंशन्ड हैं, वहां से आज फिर हम सभी लोग प्रत्येक पोर्शन के क्वेश्चन के साथ 100 क्वेश्चन बेहतरीन तरीके से देखेंगे जो हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होंगे। एक बार फिर से आपको रिकॉल करने का मौका मिलेगा कि आप सभी लोग अपने सारे टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, उन सभी क्वेश्चंस की बेहतरीन तरीके से एनालिसिस करेंगे। केवीएस जो PGT का एग्जाम है, जिन लोगों का 20 डेट को एग्जाम है, वो सभी लोग पूरे मन से लगे रहें, कुछ छोड़ने की जरूरत नहीं है। जितना कवर कर सकते हैं उतना कवर करें। और जो लोग इसमें से श्योर टेस्ट सीरीज से जुड़े थे, श्योर टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन की प्रैक्टिस बेहतरीन तरीके से करते रहें, क्योंकि जो श्योर टेस्ट सीरीज है उसके क्वेश्चंस भी टॉपिक वाइज हैं और जब टॉपिक वाइज आप प्रैक्टिस करते हैं तो वो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों, हम जानते हैं कि आप सभी लोग अपना बेस्ट दे रहे होंगे और उम्मीद करते हैं कि एक अच्छा कंपटीटर वही होता है जो अपना बेस्ट देता है। हम तो केवल क्वेश्चंस के माध्यम से आपको रिकॉल कराने आते हैं कि देखिए इस टॉपिक से ये वाला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है और आप अपने शेड्यूल और स्ट्रेटजी के अनुसार जिस तरीके से रिवीजन का कार्य कर रहे हैं उस तरीके से रिवीजन का कार्य करते रहें। आप सभी लोग जानते हैं कि आज KVS PGT मॉडल पेपर हम सभी लोग 13 में उपस्थित हुए हैं। आपके टाइम को देखते हुए हमने आपके लिए 12 के जगह पर 14 मॉडल पेपर कराने का डिसीजन लिया है। आज हम लोग 13 मॉडल पेपर करेंगे और आने वाले सैटरडे को हम लोग 14 मॉडल पेपर भी करेंगे और 100 क्वेश्चन हम चाहते हैं और आप तक पहुंचे, जिससे कि आपके अंदर एक बेहतरीन सा कॉन्फिडेंस जाग सके और एग्जामिनेशन में इसे आप आसानी से हैंडल कर सकें। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से पूरा अपना ध्यान रखते हुए अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे, अपने सेकंड पेपर को भी बेहतरीन तरीके से मेमोराइज कर रहे होंगे, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे वो हिंदी हो, चाहे वो जो है आपका पीडोगॉगी हो, ये सभी सेक्शन ऐसे हैं, अगर आपने इसको बेहतर तरीके से परफॉर्म किया तो बायोलॉजी का सेक्शन तो आप उठाने में बेहतर फील करेंगे ही, लेकिन आप अदर पेपर को भी देखते रहें। जब से आपकी डेट अनाउंस हुई थी तभी से हमने कहा था कि 3 से 4 घंटे आप सभी लोग बेहतर तरीके से इसे भी अच्छे से करते रहें। और उन सभी लोगों के लिए जो लोग इस बार केवीएस नहीं दे रहे हैं, एनवीएस नहीं दे रहे हैं, जीआईसी देने के मूड में हैं, एलटी देने के मूड में हैं, उन सभी लोगों से मैं कहना चाहता हूं कि अपने रूटीन में 1 से 2 घंटे जरूर ऐड कर लीजिए जो आपके जीएस के सेक्शन को कवर करे, जो आपके रीजनिंग के सेक्शन को कवर करे, जो आपके हिंदी के सेक्शन को कवर करे। आप अपने टाइम टेबल में 2 घंटे 3 घंटे एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं जो फोर्थ कमिंग एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। और जिनका टारगेट है कि TGT ही क्लियर करना है, वो बायोलॉजी सेक्शन को और बेहतरीन तरीके से रिवीजन करते रहें। आइए दोस्तों चलते हैं, शुरू करते हैं अपनी क्लास को, कंटिन्यू करते हैं प्रश्नों की श्रृंखला को। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे, सकुशल होंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। उससे पहले आप सभी लोग जानते हैं कि आपकी अपनी संस्था the bio and civil junctions में एनसीईआरटी बैच के लिए एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है और इसमें इस बैच के लिए आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं, आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो लोग और आपके जितने जानने वाले लोग हैं उन सभी तक में बीच में आपको ये बात फैलानी है, पहुंचानी है कि एनसीईआरटी का बैच लॉन्च हुआ है। इसमें क्लासेस 24 फरवरी से शाम को 7:30 बजे एप्लीकेशन पर चलना शुरू होंगी। शाम को 7:30 बजे एप्लीकेशन पर चलना शुरू होंगी और इसमें हम सभी लोग पीडीएफ नोट्स, लेक्चर नोट्स और एनसीईआरटी का एबीपी करने वाले हैं। एनसीईआरटी कैसे पढ़ी जाती है, एनसीईआरटी के पॉइंट्स कैसे लर्न किए जाते हैं, एनसीईआरटी आपके माइंड में कैसे सेट हो सकती है, इन सभी चीजों पर हम सभी लोग बेहतरीन तरीके से काम करेंगे। इस बैच की खास बात यह होगी कि इसमें आपको प्रैक्टिस सेशन कराया जाएगा, प्लस आपको राइटिंग कराई जाएगी, जो इसकी एक्सरसाइज होगी उसकी राइटिंग कराई जाएगी। हम आपको रिटर्न में चीजें लिखना सिखाएंगे, जिससे आने वाले एग्जामिनेशन में जो मेंस का एग्जाम होता है उस मेंस के एग्जाम को आप बेहतरीन तरीके से लिख सकें। और आप कोई भी मेंस जाएंगे देने तो आप मान के चलिए कि मेंस जाएंगे तो कम से कम 1500 क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस करके जाएंगे। इसके लिए हम आपसे अलग से कॉपी बनवाएंगे, कम से कम 2 कॉपियां होंगी जिसमें आप मेंस के लिए चीजें लिखना शुरू करेंगे। एनसीईआरटी से शुरुआत करेंगे और हाई लेवल तक लेकर जाएंगे।
एनसीईआरटी से शुरुआत करेंगे और हाई लेवल तक लेके जाएंगे अपनी चीजों को। और जब आपकी आदत बिगाड़ देंगे, हर रोज क्वेश्चन लिखने की आदत पड़ जाएगी, तब बेहतरीन तरीके से और ज्यादा फ्लरिश होगा आपका अध्ययन और और ज्यादा कॉन्फिडेंस आएगा आपके दिल में। और कॉन्फिडेंस को लाना बहुत जरूरी है, क्योंकि without confidence no one can clear the exam. पहले, सबसे पहले firstly you can clear your concept, then your result will be cleared. आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हों वो इस बैच से जुड़ेंगे और बैच से जुड़ने के लिए इस नंबर पर Whatsapp करेंगे। रिवीजन बैच आपके लिए चलाया गया है। उस रिवीजन बैच में आप में से जो लोग अभी भी कुंभकर्ण की तरह हैं और सो रहे हैं, जाग नहीं पा रहे हैं, उन सभी कुंभकर्णों को बताने की कोशिश करिए कि रिवीजन की क्लासेस आपकी एप्लीकेशन पर चल रही है। ये क्लास खास करके पेड स्टूडेंट्स के लिए लाई गई है कि जो संस्था से किसी ना किसी बैच में जुड़े हैं वो सभी लोग अपना रिवीजन का कार्य करते रहें। आपने स्क्रीनशॉट फी रिसिप्ट भेजें और बैच से जुड़ें। तो जो कुंभकर्ण टाइप के लोग हैं उन्हें भी इंफॉर्म करने की कोशिश करें। मैच द फॉलोइंग कॉलम्स, इन कॉलम्स को मैच करें और बिल्कुल बताने की कोशिश ना करेंगे कि सर ऑप्शन गलत है। ये हम सुनना भी नहीं चाहते कि आप बताएं कि ऑप्शन गलत है। I don't like to hear this sound. जी फटाफट बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं कि सभी लोग रेडी हैं। जी पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर और आंसर आने शुरू हो गए हैं। जी फादर ऑफ टैक्सोनॉमी के नाम से किसे जाना जाता है? बच्चा बच्चा जानता है सर, कैरोलस लीनियस को जाना जाता है। फादर ऑफ जूलॉजी के नाम से किसको जाना जाता है? तो हर कोई जानता है सर, एरिस्टोटल को जाना जाता है। फादर ऑफ बायोलॉजी के नाम से किसको जाना जाता है? तो सर एरिस्टोटल को ही जाना जाता है। मतलब बी का भी टू होगा, सी का भी टू होगा, बी का भी टू होगा, सी का भी टू होगा। फादर ऑफ न्यू टैक्सोनॉमी के नाम से जूलियन हक्सले को जाना जाता है। उम्मीद करते हैं एवरीवन क्लियर। और डार्विन ऑफ ट्वेंटीथ सेंचुरी के नाम से किसे जाना जाता है? अर्नस्ट मेयर को जाना जाता है। और उम्मीद करते हैं आप सभी लोग इनको भी जानते होंगे। हु इज ही, ये कौन है? हु वाज ही, ये कौन थे? टेल मी फास्ट, ये कौन थे? तो आप सभी लोगों के पास से आ रहा होगा स्पेसीज लिख करके सर ये स्पेसीज के लिए जाने जाते हैं। टर्म स्पेसीज दिया था कुमारी खुशबू जी ने लिख के बताया, स्पेसीज टर्म दिया था आरती राजपूत जी ने लिख के बताया, भंडारी मौर्य जी ने लिखकर बताया, और किसने लिखकर बताया?
Triple crown of biology, हाँ बिल्कुल सही, चलेगा, दौड़ेगा, डन। उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का सही आंसर आया। बस अब सोचिए आप कि इस तरीके से एनसीईआरटी ही क्वेश्चन बना सकती है जो आपके सामने आए हैं। दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, उम्मीद करता हूं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। Two different genera are classified in the same taxonomic category. कह रहे हैं कि दो different genera same taxonomic category में क्लासिफाई किए जाते हैं, कॉल्ड फैमिली, जिसे हम लोग फैमिली कहते हैं। Which statement is correct about their classification? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है इनके क्लासिफिकेशन के आधार पर? उनमें सेम क्लास होती है, same class but different species, different class होती है और डिफरेंट ऑर्डर होते हैं, महागलत। सेम फाइलम होता है, डिफरेंट क्लास होती है, महागलत। डिफरेंट किंगडम होता है, डिफरेंट फाइलम होता है, महागलत। इसका सही और सटीक आंसर है कि इनके सेम क्लास होते हैं लेकिन इनकी स्पेसीज डिफरेंट होती है। क्या होती है? ये सेम क्लास रखते हैं लेकिन इनकी स्पेसीज क्या होती है? इनकी स्पेसीज डिफरेंट होती है। जी बहुत अच्छे आफरीन बानो जी, सेम क्लास होती है सर, डन। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिन लोगों ने मेरी पिन पॉइंट की क्लास कंप्लीट की हुई होगी उन सभी लोगों को ये टर्म बहुत अच्छे से समझ आएगा कि what is neotype, what is isotype. जी ये सभी उन लोगों को समझ में आएगा कि क्या होता है आइसोटाइप, क्या होता है नियोटाइप। तो ये बात समझने के लिए अगर आप कॉन्सेप्ट जानते हैं तो असर्शन में लिखा है neotype is a nomenclature type when original material is missing. जब ओरिजिनल मटेरियल मिस हो जाता है तो नियोटाइप बनाया जाता है। ओरिजिनल मटेरियल की जगह पर जो भी स्पेसिमेन लाया जाता है, जो भी प्लांट लाया जाता है, जिसका नामकरण किया जाता है, उसे हम लोग नियोटाइप के नाम से जानते हैं। If a biologist is to nomenclate, अगर एक बायोलॉजिस्ट नॉमेनक्लेट करता है a similar species he studied, अगर सिमिलर स्पीसीज की स्टडी करना चाहता है तो वो उसके आइसोटाइप को पढ़ता है। मुझे लगता है कि आप सभी लोग ये समझ रहे होंगे कि दोनों फैक्ट सही है लेकिन दोनों आपस में कहीं पर इंटरकनेक्टेड नहीं है और ये एक दूसरे की व्याख्या नहीं कर रहे हैं, इसलिए आप कहेंगे सर बोथ असर्शन और reason are correct but reason is not explaining the correct explanation of assertion. और लगभग आप सभी का बी आंसर आना चाहिए।
Which of the following depict the correct function of botanical garden? इसमें से कौन है जो बोटेनिकल गार्डन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन देता है? Which of the following depict the correct function, कौन है जो करेक्ट फंक्शन बताता है बोटेनिकल गार्डन का? बोटेनिकल गार्डन का करेक्ट फंक्शन क्या होता है? जैसे ही बोटेनिकल गार्डन आता है तो आप सबसे, सबसे पहले आप समझते हैं कि बोटेनिकल गार्डन जो होता है सर, ये कंजर्वेशन करता है। क्या करता है? कंजर्वेशन करता है। आपसे पहला ऑप्शन कह रहा है one can observe tropical plants there. नहीं दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं होती कि ट्रॉपिकल प्लांट देखने को ये बताता है, इसलिए ये गलत है। They allow ex situ conservation of germ plasm, बिल्कुल सही है। ये क्या करता है? Ex situ conservation of germ plasm करने में हेल्प करता है। They provide the natural habitat for wild life, ये भी गलत है, अर्थात इसका सही आंसर होगा बी। आप सभी लोग बताएँगे केवल ये कंजर्वेशन करता है जी, कंजर्वेशन में हेल्प करता है, इसलिए इसका सही और सटीक आंसर होगा ओनली बी। क्या होगा? ओनली बी, कि ये अलाउ करते हैं। क्या अलाउ करते हैं? They allow ex situ conservation, यहां पर एक्स सीटू कर लीजिएगा, they allow ex situ conservation of germ plasm, इसका आंसर आएगा B is the right answer. Next question आपकी स्क्रीन पर है जो बहुत ही आसान है और आप देखते ही उड़ा सकते हैं। Cell wall of all fungi is composed of, कह रहे हैं जितनी फंजाई होती हैं उनकी सेल वॉल किसकी बनी होती है? काइटिन और पॉलीसैकेराइड की, सेलुलोज और काइटिन की, पेक्टिन और स्टार्च की, सिलिका और लिपिड की। आप सभी का आंसर आ रहा होगा फुल सेटिस्फैक्शन के साथ, काइटिन और पॉलीसैकेराइड की बनी होती है। किसकी बनी होती है? काइटिन और पॉलीसैकेराइड की बनी होती है। लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। बिंदुसार जी नमस्ते, गुड इवनिंग, लेट कैसे हो गए? नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 आपकी स्क्रीन पर। पूरे 35 टॉपिक से क्वेश्चन तीन-तीन उठाए गए हैं और उसके आधार पर आपके पास ये क्वेश्चन है और पूरे 12 मॉडल पेपर जो आपको कराए गए हैं वो इसी तरह से कराए गए हैं। आप सोच सकते हैं कि अगर आप थोड़ा सा गेस करेंगे तो 13 मॉडल पेपर में आप गेस करेंगे तो आपको लगेगा कि हर मॉडल पेपर में तीन-तीन क्वेश्चन उठाए गए, तो एक टॉपिक से 40-40 क्वेश्चन उठाए गए हैं। आप देखें, बताने की कोशिश करें, बिना क्वेश्चन पढ़े आप सभी का आंसर आ रहा होगा sir. Taxonomic category among following is species, कौन सी है? स्पेसीज है और लगभग सभी का आंसर करेक्ट है।
अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे अच्छे को परेशान करता है, डिफरेंट जगह पर डिफरेंट आंसर मिलता है, लेकिन जो आंसर एनसीईआरटी कहती है उस पर फॉलो करना है। असर्शन में कह रहा है साइनोबैक्टीरिया, जो साइनोबैक्टीरिया है, cyanobacteria are gram positive photosynthetic prokaryotes. पहला पॉइंट, ये आपको डराता है, धमकाता है। Cyanobacteria are gram positive photosynthetic prokaryote. NCERT कहती है कि साइनोबैक्टीरिया आर ग्राम निगेटिव। क्या कहती है? कहती है ग्राम निगेटिव फोटोसिंथेटिक प्रोकैरियोट। तो हम सभी लोग भी इसी को मानते हुए चलेंगे कि ये क्या कहती है? ये कहती है gram negative. Cyanobacteria are one of the earliest colony, colonizer of barren areas. आप कहेंगे ये तो सही है कि साइनोबैक्टीरिया जो है ये कॉलोनी में रहती है, कॉलोनी का फॉर्मेशन करती है। इस आधार पर आप कहेंगे असर्शन रीजन इसका, असर्शन इसका इनकरेक्ट है और रीजन इसका करेक्ट है। एनसीईआरटी पर जाने पर यह पता चला कि इसका ए गलत है जी। और अगर आप गूगल पूगल करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको पॉजिटिव और निगेटिव में कंफ्यूजन होगा, इसलिए आप पूरे ईमानदारी के साथ एनसीईआरटी के पीछे जाएंगे जी। क्लियर? जब आप एनसीईआरटी के पीछे जाएंगे तो आपकी चीजें क्लियर हो जाएंगी। डन जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों के लिए क्लियर जी। हाँ हाँ अभिनय पंडित जी, अगर हम गूगल पूगल करेंगे तो क्या होगा, you know ना। आइए आगे चलते हैं। Next question, consider the following statement. Consider the following statement regarding reproduction in fungi. Fungi के रिगार्डिंग रिप्रोडक्शन, फंजाई में रिप्रोडक्शन के रिगार्डिंग आप लोगों को बताना है कि इसमें से कौन सा करेक्ट है। Consider the following statement regarding reproduction in fungi. पहला स्टेटमेंट कह रहा है fungi can reproduce by fragmentation, आप कहेंगे 100% सही। Fungi can sexually reproduce by fusion of compatible nuclei, आप कहेंगे सर बिल्कुल सही। Asexual reproduction do not takes place in fungi, गलत। फंजाई में दो टाइप के रिप्रोडक्शन होते हैं, असेक्सुअल और सेक्सुअल। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही फ्रेगमेंटेशन आता है, इसलिए आपके दो ऑप्शन सही, एक गलत जी। अरविंद यादव जी, आपका शुभ संध्या, आपका नमस्कार, सबको स्वीकार है जी। तो आप सभी लोग बताएंगे इसमें कौन सा सही है। इसमें एक और दो सही है, तीसरा क्या है? तीसरा गलत है। और उम्मीद करता हूं आप में से लगभग लोगों का आंसर ए आ रहा होगा। टेल मी फास्ट, जी, लगभग सभी लोगों का आंसर करेक्ट आ रहा होगा। लाइफ साइंस सोनी निषाद जी नमस्ते सर, आपका नोट्स काफी है, सब क्वेश्चन आ जाते हैं, शुक्रिया, मेहरबानी। वो नोट्स आप तो आप लोग को हम क्या बताएं कि आप लोगों को इंडक्शन जला के दिखाएं या आपको ये बताएं कि आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन हो चुकी है, आपकी जितने लोग हैं सबकी कंप्लीट प्रिपरेशन हो चुकी है। बस आपको क्या करना है, आप सुनते हैं ना, आप जब कोई व्यक्ति सेलेक्ट होता है तो आप सुनते हैं, नहीं सुनते हो तो कभी-कभी सुन लिया करिए। यूपीएससी का इंटरव्यू हुआ था, उस कंपटीटर कंपटीटर होता है और रिजल्ट भी आने आया है। यूपीएससी का जो इंटरव्यू हुआ था इस बार का, आप उसको सुनते तो उसमें कंपटीटर आप नहीं, 21 साल, 22 साल, 23 साल, ये जो स्टूडेंट्स हैं 24 साल, ये जज्बाती लोग हैं। इनकी बात सुनेंगे ना, ये कहेंगे लक्ष्मीकांत 12 बार पढ़े थे, आप 12 दिन तक बेहोश हो जाएंगे लक्ष्मीकांत को 12 दिन पढ़ेंगे तो। ये कहते हैं स्पेक्ट्रम को हमने 20 बार पढ़ा था, आप भी बेहोश हो जाएंगे जब 20 बार सुनेंगे। ये कहते हैं कि हम 3000 क्वेश्चंस लिख के गए थे। ये कहते हैं कि हम 70 टेस्ट सीरीज दिए थे और सारी टेस्ट सीरीज को 70 बार रिवाइज किए थे। अब सोचो आप कहां स्टैंड कर रहे हो। आप तो एक बार एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लेते हो तो अपने आप को क्या समझने लगते हो, धनी। किसका धनी? ज्ञान का धनी। अपने आप को ज्ञान का धनी समझने लगते हो। जी अभी आपको क्या करना है, आप सभी क्या हैं, आप सभी लोग अपने सिलेबस को कंप्लीट कर चुके हैं। हमने आपसे क्या कहा है, हमने अपने जान में आपको 3 बार बायोलॉजी रिवाइज कराई है, 3 बार बायोलॉजी रिवाइज कराई है। एक बार हमने पूरा सिलेबस पढ़ाया है, फुल कोर्स पढ़ाया है। दूसरी बार श्योर टेस्ट सीरीज के बहाने रिवीजन कराया है। तीसरी बार रिवीजन बैच के माध्यम से रिवीजन करा रहे हैं। हमने आपके साथ 3 बार रिवीजन का कार्यक्रम किया है, चौथी बार के लिए हम आपके साथ तैयार हैं। चौथी बार के लिए, फोर्थ अटेम्प्ट के लिए हम तैयार हैं कि एक बार बायोलॉजी का रिवीजन और होगा और वो एनसीईआरटी के आधार पर होगा। किसके आधार पर होगा? वो एनसीईआरटी के आधार पर होगा। और जिसको भी लग रहा है कि एनसीईआरटी में सर हम लोगों से 2418 रुपए ले रहे हैं, वो सभी लोग एक बात कान खोल करके सुन ले, होश में सुन ले।
इस 2418 के लिए परेशान नहीं होना है, ये जमा करना है, 6 से 8 महीने पढ़ना है। और एक बार सोचना, जब आपका छोटा सा बेबी स्कूल में जाता है तो अच्छे स्कूल में पढ़ाते हो तो मिनिमम 4000 फीस लगती है। आप सोचो 6 महीने के लिए आपको 2499, 2418 भारी लगेगा। एक बार पढ़ करके सेलेक्ट हो जाओ और सिलेक्शन के बाद न जाने कितने 2418 आएंगे। फिर 4000 वाले में मत पढ़ाना, फिर बच्चे को अपने 6000 वाले में पढ़ाना, बेहतर फील करोगे। अदरवाइज अगर फीस की दिक्कत रहती रहेगी, ये तो एक बार Aamir Sir को देना है, स्कूलिंग में हर महीने देना है। तो जो लोगों के अंदर ये डाउट कंफ्यूजन होगा और बचना चाह रहे होंगे वो बचेंगे नहीं। इस बैच के माध्यम से चौथी बार प्रैक्टिस कराऊंगा और 4 बार प्रैक्टिस का मतलब होता है आपको सेलेक्ट होना है, चाहे TGT में, चाहे PGT में, चाहे एलटी में, चाहे केवीएस में, चाहे एनवीएस में, चाहे झारखंड में, चाहे राजस्थान में, चाहे बिहार में, चाहे उत्तराखंड में, चाहे हिमाचल में, चाहे दिल्ली में, चाहे जहां पर सिलेक्शन लेना है। कितनी मेरिट जाएगी। तैयारी अब इस लेवल की हो गई है कि आपने सिलेबस को पढ़ लिया, आपने श्योर टेस्ट सीरीज से 12,000 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, आप रिवीजन बैच से पूरा नॉन कॉर्डेटा फिनिश कर लिए, कॉर्डेटा पर आप वार करना शुरू कर दिए हैं। क्या चाहिए? रिवीजन चाहिए, बेहतरीन तरीके से रिवीजन चाहिए। और आप जितना बेहतरीन तरीके से रिवीजन करेंगे वो आपके लिए अच्छा होगा। जी अंकिता मौर्य जी, बट आपसे पढ़ के ओके ओके थैंक यू, लेकिन पढ़ना है, अभी पढ़ना है, जम के पढ़ना है, इतना पढ़ना है कि आपका सिलेक्शन क्यों हो। जवाब आप अपने से पूछा करो कि 50 सीट में आपका सिलेक्शन क्यों हो, आपका सिलेक्शन क्यों हो। तो आप आराम से कॉन्फिडेंस से बोलना, मेरा सिलेक्शन इसलिए हो कि मैंने पूरा सिलेबस पढ़ा है, मेरा सिलेक्शन ये हो इसलिए हो कि मैंने 12,000 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, मेरा सिलेक्शन इसलिए हो कि हमने 4 बार रिवीजन किया है, हमारा सिलेक्शन इसलिए हो कि हमको एनसीईआरटी डिक्टो लाइन याद है। क्या आपको याद है एनसीईआरटी 55 नंबर पेज पर क्या है? क्या आपको याद है एनसीईआरटी 54 नंबर पेज पर क्या है? क्या आपको याद है एनसीईआरटी 269 नंबर पेज पर क्या है? जब ये बोलने की ताकत आएगी तो सिलेक्शन तो एक छोटी सी चीज है। आपके हौसले इतने बुलंद हैं, TGT नहीं आप कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। बस फॉलो दिस, इसे फॉलो करें, करें, मौका है।
उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर। जब आप पढ़ाएंगे तभी याद होगा, ऐसा होगा तो समझ जाइए ओम सर से हम सांप भिजवाएंगे स्नैक्स, क्योंकि मैं मेहनत की है Aamir Sir के संदिग्ध में। ओके अभिषेक पंडित जी, गरिमा यादव जी, सर फी और बढ़ा दीजिए बहुत कम है। गरिमा यादव जी, आपने सच में मेरे दिल की बात छीनी है कि फीस बहुत कम है और जो है उनतीस सौ अठारह रुपए है और हमारे पेड बच्चों के लिए चौबीस सौ अठारह रुपए है। आपने सच में मेरे दिल की बात छीनी है। जब एनसीईआरटी का अगली बार बैच लॉन्च होगा ना, चौबीस फरवरी दो हजार चौबीस, जब ये बैच लॉन्च होगा तो एनसीईआरटी की फीस हमारे पेड कोर्स से ज्यादा होगी, क्योंकि एनसीईआरटी क्या है, पेड कोर्स से ज्यादा होगी। लेकिन ये पहला बैच है और जो है ओम सर हमसे कह रहे थे, Aamir Sir ये बच्चे जो है एक बार फीस दे चुके हैं, इसलिए इनके लिए थोड़ा सा कम कर दीजिए, तो मैंने कर दिया, नो डाउट। लेकिन अगली बार पेड कोर्स से ज्यादा होगा और आप ही लोगों को बताएंगे कि Aamir Sir से पढ़ें, क्योंकि पढ़ने वाले लोग सभी टीचर्स होंगे और बेहतरीन तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। आइए चलते हैं प्रश्नों की श्रृंखला पर। आइए next, five kingdom system of classification suggested by R H Whittaker is not based on, कह रहे हैं कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, ये जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन है जिसको, जिसे आर एच वाइटेकर ने सजेस्ट किया था, not based on, it was based on mode of reproduction, it was based on mode of nutrition, it was based on complexity of the body organisation, but not based on well defined nucleus, not based on well defined nucleus. Clear? उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का आंसर बिल्कुल क्लियर आ रहा होगा कि it is, it was not based on well defined nucleus. उम्मीद करता हूं everyone clear. Next question, ten number question, और टेन नंबर क्वेश्चन सभी लोगों का बेहतरीन तरीके से आपके सामने। एडियंटम नाम सुनते ही आपको याद आता है कि सर मैडन हेयर फर्न है। ड्रायोप्टेरिस नाम सुनते ही आपको याद आता है मेल सील्ड फर्न है। टेरिस सन फर्न है। लाइकोपोडियम क्रीपिंग पाइन है। अगर सच में आप लोग को ऐसे याद आ रहा है, एडियंटम ये मेडन हेयर फर्न है, ड्रायोप्टेरिस ये मेल सील्ड फर्न है, टेरिस ये सन फर्न है, लाइकोपोडियम ये क्रीपिंग फर्न है। अगर सच में ऐसे याद आ रहा है तो समझ जाइए आपकी तैयारी आपके लेवल पर पहुंच चुकी है। और ऐसे याद आना चाहिए, ऐसे याद आना चाहिए, बिल्कुल जरूरी है।
जी। अगर ऐसे ही याद आया है तो सच में बहुत अच्छा लगा है। Next question, 11 number question, in Funaria capsule, in Funaria capsule dispersal of spores takes place through. Funaria capsule में डिस्पर्सल ऑफ स्पोर्स किसके द्वारा होता है? पेरिस्टोमियल टीथ के, कैलिप्ट्रा के, अपरकुलम के, नन ऑफ दीज। उम्मीद करता हूं सब लबी-, सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा सर, पेरिस्टोमियल टीथ के। किसके दोस्तों? पेरिस्टोमियल टीथ के, जो कि हाइग्रोस्कोपिक होता है, दो रोज में लगा होता है, एक रोज में 16 टीथ होते हैं। जी, लगभग सभी लोगों का बेहतरीन तरीके से आंसर आ रहा होगा, सभी लोगों का बेहतरीन तरीके से आंसर आ रहा होगा और करेक्ट आंसर है peristomial teeth is the right answer, peristomial teeth is the right answer, लगभग सभी लोगों का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 12 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which type of chloroplast are present in the members of Chlorophyceae? Chlorophyceae members में किस तरीके का क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है? विच टाइप ऑफ क्लोरोप्लास्ट, जैसे ही नाम आता है एल्गा बाबू का, एल्गा बाबू में क्लोरोफाइसी का नाम आता है, आपको खूब अच्छा अच्छा याद आता है कि सर इसमें तो स्पाइरल वाला भी पाया जाता है, सर इसमें रेटिकुलेट वाला भी पाया जाता है, कप शेप्ड भी पाया जाता है, डिस्क्वायर्ड भी पाया जाता है, प्लेट लाइक भी पाया जाता है, हॉर्स शू शेप भी पाया जाता है, गर्डिल शेप भी पाया जाता है, आपको सब याद आता है। इसका मतलब इसका सही आंसर है all the above, all the above. ये एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं, ये एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं। एनसीईआरटी आपको एक मौका देती है अपने टॉपिक को और बेहतर बनाने का, और टीचर्स बनने के बाद एक बेस्ट टीचर बनने का भी मौका देती है। Bryophytes resembles alga in the way that, bryophyte alga से मिलते जुलते हैं, ब्रायोफाइट्स एल्गा से मिलते जुलते हैं। क्या बात है कि दोनों एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। इनकी दोनों की फिलामेंटस बॉडी होती है, इन दोनों में वैस्कुलर टिश्यू प्रेजेंट होता है। आप कहेंगे गया। Differentiation of plant body into root stem leaves होती है, आप कहेंगे गया। थैलस लाइक प्लांट बॉडी होती है, रूट प्रेजेंट होता है, रूट प्रेजेंट होता है, कहां पढ़ा था? राइजोइड्स पढ़ा था। थैलस लाइक प्लांट बॉडी होती है, लैक वैस्कुलर टिश्यू होता है और ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं। ये भैया दोनों ऐसे होते हैं, यही इनका मिलता जुलता कैरेक्टर है। दिस इज द मिलता जुलता कैरेक्टर। बिल्कुल फ्री होकर के हम आपको ये समझ रहे हैं कि आप फुल्ली प्रिपेयर्ड हैं, और जो है जो नई चीजें आएंगी आप उन्हें हैंडल करते हुए आगे चलेंगे। इस तरीके से जब आप बिल्कुल फ्रैंक होते हैं तो क्वेश्चन का आंसर पकड़ने में बहुत आसानी होती है। विंग्ड पॉलन ग्रेन्स, आधी आबादी क्वेश्चन देखते ही समझ गई विंग्ड पॉलन ग्रेन्स किसमें पाया जाता है, बच्चा बच्चा जानता है, पाइनस में पाया जाता है। विंग्ड पॉलन ग्रेन्स पूरे डायग्राम के साथ आप सभी लोगों ने बेहतरीन तरीके से पढ़ा है। इतने कॉन्फिडेंशियल होकर के चीजें करनी है और जो क्वेश्चन ना समझ में आए वो हम 19 तारीख को जब क्लास लेंगे, सैटरडे को, सैटरडे को 18 तारीख को, जब 18 तारीख को क्लास लेंगे तब वहां पर बात करेंगे। एक क्वेश्चन है आपके सामने सी, ये क्वेश्चन थोड़ा सा देखिए, pulvinus leaf base is present in the in some leguminous plant. कह रहे हैं कि पल्विनस लीफ बेस, दोस्तों कभी आप लेगुमिनस प्लांट को देखने की कोशिश करिए तो लेगुमिनस प्लांट में ये जो छोटा सा मोटा सा स्वेलिंग वाला पार्ट है, दिस इज कॉल्ड पल्विनस। इसी छोटे से मोटे वाले पार्ट को पल्विनस कहते हैं। और ये आपको किसमें देखने को मिलता है? पल्विनस लीफ बेस, ये देखने को मिलता है लेगुमिनस प्लांट में, ये 100% करेक्ट है। और ये देखने को मिलता है लेगुमिनस प्लांट में, ये 100% करेक्ट है। और in Eichhornia the petioles expand becomes green and synthesize food. कह रहे हैं कि आइकॉर्निया में जो पेटियोल्स होता है एक्सपेंड कर जाता है और ग्रीन हरा हो जाता है एंड सिंथेसाइज फूड, और फूड की सिंथेसिस करता है। Opposite phyllotaxy is seen in guava, 100% सही है। और कुछ किताबें कहती हैं कि ये आइकॉर्निया भी सही है। इस आधार पर इसका answer all of the above हो सकता है, या थोड़ा सा कंफ्यूजिंग कुछ कुछ किताबें कहती हैं या ऐसा नहीं करता तो 1 2 थर्ड हो सकता है, लेकिन आप ऐसे केस में इसका answer all of the above लगाकर आइएगा। Most most important, all of the above लगाइएगा, तीनों के केस में ऐसा होता है, देखा गया है। डन जी, उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की बेहतरीन तरीके से क्लियर। फिर 16 number question, name the type of aestivation. अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं कितने लोगों को टैक्सोनॉमी याद है। और कार्डेटा के बाद हम लोग रिवीजन बैच में कूदेंगे किस पर, और हमने आपसे वादा किया है जिस तरीके से आपका नॉन कॉर्डेटा कॉर्डेटा का रिवीजन होगा, उसी तरीके से रिवीजन बैच में अगला और बेहतरीन टॉपिक आएगा टैक्सोनॉमी। इस टैक्सोनॉमी को हम लोगों को इतने अच्छे से पढ़ना है कि टैक्सोनॉमी का जो टैक्स शब्द है वो हम देने लायक हो जाएं, आप भी टैक्स पेइंग हो जाएं, हम ऐसा चाहते हैं। आप टैक्स पेइंग तभी होंगे जब आपका टैक्सोनॉमी क्लियर होगा, और जब टैक्सोनॉमी क्लियर होगा तो आपका TGT क्लियर होगा, और जब TGT क्लियर होगा तो एमएससी किया होगा तो PGT भी क्लियर होगा, और अकाउंट में पैसा आना शुरू होगा 60,000 रुपए। तब आपके 12 महीने में आपका अकाउंट बताएगा 7,20,000 रुपए। कुछ लोगों का अकाउंट बताएगा सत्ताईस लाख बीस हजार रुपए। कुछ लोग ऐसे होंगे जो शादीशुदा नहीं है, शादीशुदा नहीं है, अभी उनकी मैरिज नहीं हुई है, तो जब ये साठ हजार पाना शुरू करेंगे तो लोग इनको बीस लाख और देने का प्लान करेंगे, तो इनके अकाउंट में स्टैंड मारेगा सत्ताईस लाख बीस हजार रुपए। फिर गवर्नमेंट को इनको टैक्स भी देना पड़ेगा। क्यों? टैक्सोनॉमी अच्छा किया जी, क्या अच्छा किया? टैक्सोनॉमी। अभी आपसे कोई पूछता नहीं है कि क्या हाल है आपके, लेकिन सिलेक्शन ले लीजिए तो देखिए मजा आएगी। सर आप तो टैक्सोनॉमी बहुत ही जबरदस्त पढ़ाए हैं। अरे वो पढ़ाया था, अब रिवीजन करवाएंगे, डोंट वरी। क्लियर? उम्मीद करते हैं कि यहां तक की बातें क्लियर। क्वेश्चन देखिए, name the type of aestivation when sepals are petals in a whorl just touch one another at the margin without overlapping, बिना ओवरलैपिंग के। तो सबका आंसर आ रहा होगा वॉल्वेट, और जितने लोगों ने वॉल्वेट आंसर किया है सभी लोगों का आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। अब बताइएगा टैक्सोनॉमी कैसी है जी? क्लियर? वॉल्वेट एस्टिवेशन, बहुत अच्छे अभिनय पंडित जी, इसी तरीके से चलते रहें। हमें एस्टिवेशन याद है सर। अरे याद नहीं होगा तो जानते हैं ना, याद होना चाहिए। बहुत सारी बातें करनी है टैक्सोनॉमी में, खूब सारी चीजें सीखनी है। साइथियम इन्फ्लोरेसेंस, जैसे साइथियम इन्फ्लोरेसेंस का ये लोग नाम सुनते हैं तो इनको लगता है जैसे किसी ने फैमिली मेंबर का नाम ले लिया। साइथियम इन्फ्लोरेसेंस शोज, अब इनको दिखने लगा था साइथियम में कि बीच में क्या होता है, बीच में फीमेल फ्लावर होता है, किनारे किनारे क्या होते हैं, किनारे किनारे मेल फ्लावर होते हैं। इनको सब याद आने लगा। कुछ लोगों को तो ये याद आना इन्वोल्यूकर होता है, कुछ लोगों को याद आने लगा सर इसमें नेक्टर ग्लैंड भी होती है। ना जाने कितने अच्छे से इन लोगों को ये टॉपिक याद है। साइथियम सर यूफॉर्बिया में पाया जाता है। आई एम राइट और नॉट? अब बताइए इसका सही आंसर क्या है। I am right और not? Tell me fast जी, फटाफट बताने की कोशिश करिएगा। हाँ, पेट्रोल फैमिली, देखिए कितना आगे तक सोच रहे हैं ये लोग, अच्छी बात है। यूफॉर्बिएसी में पाया जाता है सर जी। उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोग बेहतरीन सोच पा रहे हैं और सभी लोगों ने आंसर किया। क्या आंसर किया सर? वन सेंटर में फीमेल होता है, मेनी पेरिफेरल मेल्स प्रेजेंट होते हैं जी। उम्मीद करता हूं एवरीवन आर करेक्ट। आज आप सभी लोग बेहतर तरीके से आंसर कर रहे हैं। पेटल्स ऐसे लिखा है। एक क्वेश्चन पूछने का तरीका यह भी है, देखिए क्या पूछ, पूछ रहा है, कह रहा है कि आपसे कह रहा है petals usually brightly coloured, may be free, may be fused, features given above represent. जो ये ऊपर फीचर लिखे हैं ये किसके बारे में बता रहे हैं? ये जो ऊपर फीचर लिखे हैं ये किसके बारे में बता रहे हैं? कैलिक्स के बारे में, करोला के बारे में, सेपल के बारे में, एंड्रोशियम के बारे में। तो आप बताएँगे सर ये लिख कर बता रहा है पेटल, पेटल बोले तो करोला, ये करोला के बारे में बता रहा है। किसके बारे में बता रहा है? करोला के बारे में बता रहा है। और जल्दीबाजी में अगर ये किसी से गलत हो जाए तो समझ जाइएगा उसको माफी नहीं है, उसको माफी नहीं है। डन जी, करोला के बारे में ये पूरी बात कर रहा है। Next question, Cyathium and hypanthodium. Cyathium and hypanthodium inflorescence are related in having. कह रहे हैं कि साइथियम और hypanthodium inflorescence are related in having, क्या दोनों में पाया जाता है? दोनों में नेक्टर ग्लैंड्स पाई जाती हैं, बिल्कुल सही। दोनों में यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स पाए जाते हैं, या बोथ ए एंड बी, या नन ऑफ द एबव। बताने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं आप में से लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। C is the right answer, C is the right answer. Done. Next question, question number 20 आपकी स्क्रीन पर। उम्मीद करता हूं एवरीवन गिव्स करेक्ट आंसर, हर किसी का सही आंसर आएगा। Hypodermis in dicot stem, pericycle in dicot stem, ground tissue in monocot stem. बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है और उम्मीद यह भी है कि आप सभी का सही आंसर आएगा। कोई आपसे पूछे कि hypodermis in dicot stem, dicot stem में हाइपोडर्मिस कैसी होती है? बच्चा बच्चा जानता है सर, ये कोलन काइमेटस होती है। कैसे होती है? कोलन काइमेटस होती है। अगर कोई आपसे पूछे कि जो पेरिसाइकल होती है वो कैसी होती है, तो आप बताएँगे सर पेरिसाइकल जो होती है वो पैरनकाइमेटस भी होती है, स्क्लेरनकाइमेटस भी होती है। और जो ग्राउंड टिश्यू होता है सर मोनोकाट में, वो पैरनकाइमेटस होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा 2 3 1। ग्राउंड टिश्यू पैरनकाइमेटस होता है मोनोकॉट में, ये पैरनकाइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरनकाइमा तीनों होता है, लेकिन मोनोकॉट में पैरनकाइमेटस होता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। जी। और जैसे ही पैरेन्काइमा का नाम आता है आप सभी लोगों को याद आता है कि सर ये तो स्टोरेज का काम करता है, सी, सी को लॉक कर दे सर, ओके थैंक यू। उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर। 21, sclerenchyma is thick walled, sclerenchyma thick walled होती है, थिक वॉल टिश्यू होती है विच हैज डिपोजिशन ऑफ, किसका डिपोजिशन होता है? Lignin on their cell wall, suberin on their cell wall, pectin on their cell wall, cellulose on their cell wall. आप बताएँगे सर स्क्लेरेन्काइमा में एनाटॉमी हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा है, लिग्निन होता है। स्क्लेरेन्काइमा में क्या होता है? लिग्निन का डिपोजिशन होता है। याद रखना, most most important, never be forgetted, कभी भी मत भूलिएगा। Ground tissue includes, ground tissue किसकी बात करता है? ग्राउंड टिश्यू बात करता है ऑल ओवर कॉर्टिकल रीजन की बात करता है। ग्राउंड टिश्यू पैरेन्काइमा की बात करता है, ग्राउंड टिश्यू कोलेनकाइमा की बात करता है, ग्राउंड टिश्यू स्क्लेरेन्काइमा की बात करता है। बोले तो ये किसकी बात करता है? तो आप बताएँगे, बोले तो ये एपिडर्मिस को छोड़ करके और इंडोडर्मिस तक की बात करता है। ये स्क्लेरेन्काइमा है, ये कोलेनकाइमा है और ये आप बताएँगे पैरेन्काइमा है। स्क्लेरेन्काइमा की बनी होती है पेरिसाइकल। पेरिसाइकल कहां होती है? इंडोडर्मिस के अंदर। पेरिसाइकल कहां होती है? इंडोडर्मिस के अंदर होती है। अर्थात ये बात करती है ऑल टिश्यू, सभी टिश्यू का, पैरेन्काइमा का, कोलेनकाइमा का, स्क्लेरेन्काइमा का, except epidermis and vascular bundle. Epidermis और वैस्कुलर बंडल को छोड़कर ये सब की बात करती है। ये क्वेश्चन अपने मन में खूब अच्छे से बैठा लीजिएगा कि जो ग्राउंड टिश्यू है वो किसकी बात करता है? वो पैरेन्काइमा की भी बात करता है, वो कोलेनकाइमा की बात भी करता है, वो स्क्लेरेन्काइमा की भी बात करता है, और किसकी बात नहीं करता? एपिडर्मिस की बात नहीं करता, वैस्कुलर बंडल की बात नहीं करता। उम्मीद करते हैं done. Next question 23, which is not correctly matched. इसमें से कौन है जो करेक्टली मैच्ड नहीं है? Annelida, enterocoelomate, Platyhelminthes, acoelomate, Arthropoda, schizocoelomate, Nemathelminthes, pseudocoelomate. तो बच्चा बच्चा जानता है सर एनिलिडा जो होता है वो सिलोमेट होता है, ये कहां से आ गया? This is wrong, mismatched, not correctly matched. इसमें से करेक्टली मैच्ड कौन सा नहीं है? तो आप सभी का आंसर आ रहा होगा करेक्टली मैच्ड नहीं है कौन? एनिलिडा। और 100% श्योरिटी के साथ आपका जवाब है। Done to all. Next question, question number 24 आपकी स्क्रीन पर। The characteristics larva of phylum Coelenterata. Phylum Coelenterata का कैरेक्टरिस्टिक्स लार्वा कौन सा है? प्लानुला, सिस्टिसर्कस, रैबिटिफॉर्म, रिगलर। सभी का आंसर आ रहा होगा कि सिलेंट्रेटा का फेवरेट लार्वा कौन है? प्लानुला। कौन है? इसमें से ऑप्शन में कौन सा दिख रहा है? Planula. Planula is the right answer. Next question 25, Endarch is condition in which, endarch condition होती है जिसमें आप दो कंडीशन जानते हैं, एक इंडार्क और एक एक्सार्क। इंडार्क कंडीशन में आप क्या जानते हैं, जब प्रोटोजाइलम क्या होता है, सेंटर की ओर होता है तो उसे इंडार्क बोलते हैं, और जब प्रोटोजाइलम पेरीफेरी की ओर होता है तो उसे एक्सार्क कंडीशन बोलते हैं। आप सभी को ये टर्म याद होंगे कि इंडार्क क्या होता है और एक्सार्क क्या होता है। इंडार्क का मतलब होता है जब कहां हो, जब ये सेंटर की तरफ होते हैं तो उन्हें इंडार्क बोलते हैं, और जब पेरीफेरी की तरफ होते हैं तो उन्हें एक्सार्क बोलते हैं। और 25 फाइव का सही आंसर क्या हो जाएगा, आप बताएंगे endarch condition. 26, match the following, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और हम पूरे मन में हैं कि हम आपको आज इसको याद करा देंगे, आज हम आपको इसको याद करा देंगे, इसको हम छोड़ने नहीं देंगे। आज के बाद आप इसे कभी नहीं भूलेंगे, ये मेरा वादा है, दावा है। जी बताइएगा, टेल मी क्वेश्चन नंबर 26। जी, और लगभग सभी लोगों के करेक्ट आंसर भी आ रहे हैं इसमें कि सर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर कोई पूछे कार्क तो हम लोग बताएंगे कार्क मतलब फेलम। अगर कोई पूछे सेकेंडरी कॉर्टेक्स तो इसे हम लोग बताएंगे जैसे फेलम होता है वैसे फेलोजन, कॉर्टेक्स फेलोजन। और कार्क कैम्बियम में कौन आता है, कार्क कैम्बियम में आप लोग बताएंगे ए का जी, ए का टू, बी का वन। अरे ये कैसे, कार्क का क्या हो जाएगा, कार्क का हो जाएगा फिलम, ए का टू, सेकेंडरी कॉर्टेक्स का क्या हो जाएगा, सेकेंडरी कॉर्टेक्स का हो जाएगा फेलोडर्म, और कार्क कैम्बियम का क्या हो जाएगा, फेलोजन। याद करना है कि अगर कार्क में कैम्बियम लग गया तो दो शब्द हो गए, और दो शब्द हो गए तो आप क्या बताएंगे, आप बताएंगे फेलोजन। फेलोजन में दो शब्द हैं, फेलम में केवल एक शब्द है। कार्क और कार्क कैम्बियम में डिफरेंस आप कर लेंगे और आपका आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। और लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर चल रहा होगा टू थ्री वन, लगभग सभी लोगों का करेक्ट है टू थ्री वन। कार्क पूछेगा फिलम लगाना है, कार्क कैम्बियम पूछेगा फेलोडर्म लगाना है, याद रखना है। मतलब दो पूछेगा तो दो वाला ले लेना है। Next question 27, amphibians can not survive, amphibians can not survive in sea water. Amphibians sea water में सर्वाइव नहीं कर सकते। You all know एम्फीबियंस सी वाटर में सरवाइव नहीं कर सकते, राइट और नॉट? राइट है, एम्फीबियंस सी वाटर में सरवाइव नहीं कर सकते। Amphibians have for breeding on land, these would collapse under the water pressure of sea. ये कह रहे हैं भाई कि एम्फीबियंस में लंग्स होता है, ब्रीडिंग ऑन लैंड्स, लैंड्स पर ये ब्रीड करते हैं, these would collapse under water pressure of the sea. कहेंगे ये महा गलत है सर, ये सी के वाटर प्रेशर से कोलैप्स नहीं हो जाएगा, क्योंकि क्यूटेनियस रिस्पिरेशन भी करता है आपका एम्फीबियंस। जब आपका एम्फीबियंस क्यूटेनियस रिस्पिरेशन करता है तो उस सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में जब सी में होगा तो पानी में वो क्यूटेनियस रिस्पिरेशन नहीं कर पाएगा, क्योंकि सॉल्ट की वजह से उसके जो पोरस स्किन होती हैं वो रिस्पिरेशन में हेल्पफुल नहीं होगी। और इस तरह से आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा assertion is correct, reason is incorrect. और लगभग सभी का आंसर आ रहा होगा रीजन इज इनकरेक्ट। जी <clears throat> डन। उम्मीद करते हैं सभी लोगों की यहां तक की बातें क्लियर। 27 के बाद 28, planaria possess high concentration of. कभी ये मत सोचिएगा, जो लोग TGT PGT के एस्पायरेंट हैं, कभी अपने दिमाग में ये बात मत लाइएगा कि हमारा सब पढ़ा हुआ है क्या पढ़ें, नहीं लाइएगा। हमेशा एक नई एनर्जी, नए जोश के साथ एक बार और स्ट्रेटजी बना करके रिवीजन करिएगा। अपने दिमाग में ये बात तब तक नहीं आने दीजिएगा जब तक सिलेक्शन ना हो जाए। एक दिन अगर आपने वेस्ट किया ये सोच करके कि क्या पढ़ें सब आता है, और बेवजह के क्वेश्चंस लगाएं बैठ के, तो समझ जाइएगा कि अब आप अपने पैर पर सब कुछ जानते हुए भी फावड़ा चला रहे हैं। समय मिले एक बार और रिवीजन, समय मिले एक बार और रिवीजन, रखिए ना पेशेंस। पेशेंस रखने वालों का सिलेक्शन होता है। आपके पास बहुत सारी क्लासेस हैं, रिवीजन करिए, फास्ट देखिए, टू एक्स पर करके देखिए। एक दिन में 20 वीडियो देख जाइए किसी दिन, किसी दिन बैठ जाइए सुबह 7 बजे, कहीं ना जाना हो तो शाम को 7 बजे तक उठो ना, करो ना कुछ चेंज। सिलेक्शन क्यों होगा? चेंज लाओगे तब तो होगा। बुद्ध सुध भी कभी-कभी खो जानी चाहिए सिलेक्शन के लिए, क्योंकि जब आपके बुद्धू सुद्धू खो जाएंगे तो सिलेक्शन आपका जरूर हो जाएगा। समझ आ रही है? एक बार थंब अप करके इशारा करें, बताने की कोशिश करें। एक बार थंब अप करके बताने की कोशिश करिएगा। अगला टारगेट सुद्धू बुद्धू खोना है।
क्लियर जी। शिव मुरारी मौर्य जी स्वागत है, अभिनंदन है। शिखा सारस्वत जी, भंडारी मौर्य जी, शैलजा शुक्ला जी, नीतू गुप्ता जी, निकिता जी, नेहा तिवारी जी, जी आर यादव जी, विपिन कुमार जी, प्रवेश कुमार यादव जी, जी अनुरोध कुमार जायसवाल जी, विशाल आर वर्मा जी, साक्षी भारती जी, सुमित्रा मुर्मू जी, आफरीन बानो जी, चित्रांशु जी, बिंदुसार जी, लाइफ साइंस जी, दीक्षा रावत जी, अभिनय जी, विनोद कुमार जी, डैजी साहब जी, मंगेश जी, नेहा शर्मा जी, ज्योति जी, त्रिषा अमरीश यादव जी, राज बहादुर जी, जितेंद्र कुमार जी, संजय कुमार जी, राज बहादुर जी, लाइफ साइंस सोनी निषाद जी, जी चित्रांशु यादव जी, सयनकी जी, संजय कुमार जी। संजय जी क्या हाल है? Planaria possess high capacity of, planaria possess high capacity of, आप सभी का आंसर आ रहा होगा रीजनरेशन। कोई आपसे पूछ ले तो प्लानेरिया का एबीपी तो आप खुद ही कर देंगे, और प्लानेरिया का एबीपी जब करेंगे तो एबीपी में क्या बताएँगे? प्लानेरिया किस फाइलम का है, प्लानेरिया किस क्लास का है, प्लानेरिया के क्या खास कैरेक्टर होते हैं, और प्लानेरिया किसके लिए जाना जाता है। प्लानेरिया से पहले हाइड्रा में रीजनरेशन को खोजा गया था, किसने खोजा था, कब खोजा था, सबसे ज्यादा किसमें होता है। This, this is all the ABP of the planaria. Bioluminescence is well marked in, कुछ लोगों को याद आ गया होगा, अरे ये क्वेश्चन हुआ तो पूछा था टीनोफोरा में, बायोलुमिनेसेंस तो आया था, कहां आया था? टीनोफोरा पूछा था कि टीनोफोरा में कौन आता है, प्लूरोब्रांकिया आता है। जो लोग TGT साइंस का एग्जाम देने गए होंगे उनको दिखा होगा ये, और अगले दिन भी दिखेगा जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की clear. Next question, question number 30 आपकी स्क्रीन पर। Why cockroach blood does not contain respiratory pigment? भैया कॉकरोच के ब्लड में रिस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं पाया जाता। Why cockroach blood does not contain respiratory pigment? Cockroach के ब्लड में रिस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं पाया जाता तो क्या कॉकरोच रिस्पायर नहीं करता? गलत। रिस्पायर करता है एनारोबिकली, महागलत। कॉकरोच रिस्पायर करता है, कॉकरोच में 10 पेयर्स ऑफ स्पाइरिकल्स होते हैं, लेकिन कॉकरोच क्या करता है? Oxygen reaches tissue through tracheoles. इसमें जो टिश्यू तक ऑक्सीजन पहुंचता है वो ट्रैकियोल्स के द्वारा पहुंचता है। There is no medium of blood to reach the oxygen to the tissues. इसलिए इसका केवल आंसर कौन सा सही है? अरे ओनली वन, ओनली थ्री, ओनली फोर, टाइपिस्ट भैया ओनली थ्री, यहां पे थ्री कर लीजिएगा जी।
क्लियर जी, उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर। जी, और कुछ लोग बता रहे हैं थ्री एंड फोर, कूटेंगे भी उनको, फोर ऑप्शन नहीं है, फोर बता रहे हैं। Thirty one, which one of the following tissue joins skin to other tissue? इसमें से कौन है, which one of the following tissues joins skin to other tissue? Skin को अदर टिश्यू से कौन जोड़ता है? स्किन को अदर टिश्यू से कौन जोड़ता है? बच्चा बच्चा जानता है सर, टिश्यू, स्किन को टिश्यू से जोड़ता है areolar connective tissue, areolar connective tissue. KVS PGT की MODEL PAPER के वजह से आपका टिश्यू का टॉपिक वहीं पर रुक गया है और हम जैसे ही ये MODEL PAPER खत्म हो जाएगा हम आपका ये टॉपिक कंटिन्यू करेंगे। आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा, इन्हें हम पूरा कराएँगे। एनिमल टिश्यू को तो मैं हम आपको पढ़ा ही देंगे, चाहे जैसे, फिर उसी बहाने हम लोग याद भी करेंगे। Next question, which of the following is the most abundant component of human blood? Human blood में मोस्ट अबंडेंट कंपोनेंट क्या होता है? RBC, sodium ion, blood platelets, cholesterol. आप जानते हैं कि सर आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स में 99% क्या होती है? 99% आरबीसी होती है और सभी का आंसर आना चाहिए आरबीसी। सभी का आंसर आना चाहिए आरबीसी। जो लोग प्लेटलेट्स बता रहे हैं कूटे भी जाएँगे। हमने, आप पढ़े नहीं है कि 55% प्लाज्मा होती है, 45% ब्लड प्लेटलेट्स होती है और इसमें से 99% आरबीसी होती है। कहां हो, किस दुनिया में हो? गंदे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which of the following statement, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट है? Most cells are found in the matrix of connective tissue. ज्यादातर सेल्स जो होती हैं मैट्रिक्स ऑफ कनेक्टिव टिश्यू में पाई जाती हैं। ज्यादातर जो सेल्स होती हैं वो किसमें पाई जाती हैं? वो कनेक्टिव टिश्यू में पाई जाती हैं। Haemocytometer is an instrument used to determine the RBC count, select the correct option. और हम उम्मीद करते हैं लगभग सभी का आंसर सही आ रहा होगा। यस सर, हीमोसाइटोमीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो आरबीसी को मेजर करता है। जब कोई व्यक्ति लंबा लंबा सोता है तो उसके आरबीसी में 5% की कमी हो जाती है। जब कोई व्यक्ति हिम्मत करके पहाड़ों पर चढ़ने की कोशिश करता है तो उसकी आरबीसी में चौदह सौ मी-, चौदह सौ, <clears throat> चौदह सौ मीटर की ऊंचाई पर जाने पर, 1400 मीटर की ऊंचाई पर जाने पर 10% आरबीसी की कमी हो जाती है। अगर ये 4200 मीटर की ऊंचाई पर जाता है तो इसके आरबीसी में 30% की कमी हो जाती है। हीमोसाइटोमीटर जो होता है ये इसके आरबीसी को मेजर करता है, इसकी काउंटिंग करता है, इसकी संख्या बताता है।
जब कोई व्यक्ति लंबा लंबा होता है तो उसकी आरबीसी में पांच परसेंट की कमी हो जाती है। और जब कोई आरबीसी इतनी ऊंचाई पर जाने की बात करता है, हमने बताया चौदह सौ मीटर पर जाता है तो दस परसेंट की बढ़ोतरी हो जाती है, बयालीस सौ पर जाता है तो तीस परसेंट की बढ़ोतरी हो जाती है, और वहीं से ब्लड की, वहीं से क्या करने लगता है, ब्लड की वोमिटिंग करने लगता है, जिसे हम लोग ब्लीडिंग के नाम से जानते हैं। जी उम्मीद करता हूं ये भी बातें clear. Next question, semi permeable membrane के बारे में किसने बताया था? सेमी, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन इसमें से किसको सुशोभित करती है? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन क्या बताती है? डिक्सन जॉली को बताती है, मैनोमीटर को बताती है, होलार्ड को बताती है। अरे होलार्ड आया है, होलार्ड क्या होता है दोस्तों? तो आप बताएंगे सर होलार्ड का मतलब होता है होल वाटर कंटेंट। होलार्ड का मतलब होता है होल वाटर कंटेंट। ऑस्मोसिस का मतलब सर जी होता है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। और ट्रांसपिरेशन पुल का मतलब होता है किसका? ट्रांसपिरेशन पुल का मतलब होता है सर जी डिक्सन जॉली। क्या होता है? डिक्सन जॉली। क्या होता है? Dixon Jolly. और सर जी इसका मतलब कोहिशन एंड इसका मतलब भी डिक्सन जॉली होता है सर जी। और पल्सेशन थ्योरी अब देखने की कोशिश करिएगा, डिक्सन जॉली इन दोनों से मिलकर बना है। ए का फाइव बी का वन, ए का फाइव बी का वन, आंसर will be ए का फाइव बी का वन, सी का फोर, डी का, डी का टू और ई का, ई का थ्री, ई का थ्री और एफ का वन। डन, एवरीवन डन जी, B is the right answer. और आप में से जो लोग अभी तक आटा गूंथ रहे हैं और किसी कारणवश न्यूटन्स के लॉ को भूल गए हैं, वो सभी लोग न्यूटन्स के लॉ को फॉलो करें और जो है अपने लाइक और लाइफ को इक्वल करें। पल्सेशन थ्योरी, पल्सेशन थ्योरी की बात करते हैं तो आप याद करते हैं बोस साहब को, और रूट प्रेशर थ्योरी की बात करते हैं तो आप याद करते हैं मैनोमीटर को। डन, उम्मीद करते हैं सभी लोगों को clear. 35, which one of the following pairs of structures distinguishes a nerve cell from other types of cell? जी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें से कौन सा, इसमें से कौन सा पेयर है structure distinguishes a nerve cell from other type? इसमें से कौन है जो नर्व सेल मतलब दूसरे टाइप की सेल को नर्व सेल से अलग करता है? किसने क्वेश्चन बनाया है? एनसीईआरटी। कैसा होगा? होगा ना दमदार जी, बताने की कोशिश करिएगा और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। जी अंकिता जी बिल्कुल सही जी।
चल रहा है आंसर, बीच बीच में कुछ लोग सही भी आंसर कर रहे हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुड। बीच बीच में कुछ लोग सही आंसर भी कर रहे हैं और कुछ लोग तो महा महा गलत कर रहे हैं। जो लोग सही आंसर कर रहे हैं वो लोग ये हैं। पेरिकैरियन, ये जो पेरिकैरियन है इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग कहते हैं, पेरिकैरियन का नाम है बॉडी ऑफ न्यूरॉन। पेरिकैरियन किसको कहा जाता है? बॉडी ऑफ न्यूरॉन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? बॉडी ऑफ न्यूरॉन को कहा जाता है पेरिकैरियन। एंड डेंड्राइट्स, डेंड्राइट्स इससे निकले हुए पार्ट होते हैं, इसलिए न्यूरॉन को किसने, नर्व सेल को कौन अदर टाइप्स ऑफ सेल को डिस्टिंग्विश करता है, कौन सा स्ट्रक्चर है? तो आपका आंसर होगा डी। आप पेरिकैरियन देख करके पता नहीं कौन सा न्यूक्लियस सोच रहे थे, इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? डी। आज ही पढ़ा है, ओके, बहुत अच्छे, पढ़ते रहिए, पढ़ने में कोई कोर कसर नहीं, जम के पढ़िए, इतना पढ़िए कि अपनी आत्मा भी कहे बहुत अच्छे अनुरोध, जम के पढ़ा है। जब अपने आप से सवाल का जवाब मिलने लगे समझ जाइए going to well. Select the correct option with respect to mitosis. Mitosis के रिस्पेक्ट में करेक्ट ऑप्शन को चूज करें। Chromatids start moving towards opposite pole in telophase. Telophase में क्रोमेटिड्स जो होते हैं अपोजिट पोल पर जाने लगते हैं। Telophase, prophase, metaphase, anaphase, telophase. भैया टीलोफेज में क्या होता है, वो तो अलग होते हैं। Golgi complex and endoplasmic reticulum are still visible at the end of prophase. करें कि गोल्जी कॉम्प्लेक्स और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमेशा दिखती रहती हैं प्रोफेज के एंड में भी। महागलत। Chromosomes move to the spindle equator. Chromosomes move करना शुरू करता है इक्वेटर की ओर and get aligned along equatorial plates in metaphase. और मेटाफेज में वो इक्वल, इक्वेटो, इक्वेटोरियल प्लेट पर लग जाता है। आप कहेंगे हाँ सर ये तो पढ़ा है, यही काम होता है कि मेटाफेज अवस्था में ये इस पोल पर लग जाता है। Chromatid separate but remains in the centre of the cell in anaphase. महागलत जी। आंसर विल बी, तो आप सभी लोगों का आएगा कि answer will be C. Done जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। उपासना जी कुछ खबर नहीं आ रही है। The correct sequence of different phase of mitosis is. देखिए क्वेश्चन, अगर ये भी क्वेश्चन किसी से गलत हो जाए तो उसके लिए क्या करना चाहिए सोच लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 37 number question, the correct sequence of different phase of mitosis is prophase, metaphase, anaphase, telophase. सबका आंसर आ रहा होगा प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज।
Next question, at metaphase, metaphase अवस्था में chromosomes are attached to the spindle fibres by their. Chromosomes attached होते हैं स्पिंडल फाइबर से किसके द्वारा? सैटेलाइट्स के द्वारा, सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन के द्वारा, काइनेको, काइनेटोकोर्स के द्वारा, सेंट्रोमियर के द्वारा। बच्चा बच्चा जानता है सर ये अटैच होते हैं किसके द्वारा? ये अटैच होते हैं काइनेटोको, काइनेटोकोर के द्वारा। किसके द्वारा? काइनेटोकोर्स के द्वारा अटैच होते हैं। और लगभग सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा होगा, kinetochores is the right answer. जी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें मुझे कुछ नहीं बोलना है, आप लोग क्वेश्चन पढ़ें और आंसर करें। आप लोग क्वेश्चन पढ़ें और आंसर करें। अच्छा सा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर प्लेस्ड इट, पढ़ें और आंसर करें। इस क्वेश्चन को पढ़ें और आप सभी लोग आंसर करें, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोग सही आंसर करेंगे। आंसर आना शुरू हो गया जी, 39 नंबर क्वेश्चन का आंसर आना शुरू हो गया। कह रहा है the number of mitotic cell division, कितनी माइटोटिक सेल डिवीजन होंगी to require to produce 256 cells from single cell. Single cell बोलो तो वन सेल, पहला माइटोसिस डिवीजन होगा तो दो बनेगी, दूसरा होगा तो चार बनेगी, तीसरा होगा तो आठ बनेगी, चौथा होगा तो सोलह बनेगी, पांचवा होगा तो बत्तीस बनेगा, छठा होगा तो चौसठ बनेगा, सातवां होगा तो एक सौ अट्ठाईस बनेगा और आठवां होगा तो दो सौ छप्पन बनेगा। कितना हुआ? One two three four five six seven eight. तो आंसर क्या आएगा? एट। पता है तैयारी इसको कहते हैं। तैयारी किसको कहते हैं? तैयारी इसको कहते हैं। जब आप बीएससी कर रहे थे तो आपको बहुत अच्छे से याद होगा, जो लोग अच्छी जगह से बीएससी किए होंगे, जाकर के पढ़ के बीएससी किए होंगे, उनको पता है कि एक होता था स्पॉटिंग एरर प्रैक्टिकल में, और प्रैक्टिकल में जब स्पॉटिंग एरर होता था तो जो वहां का प्यून होता था वो एक जो है ब्रिस्टल या सीटी लेकर खड़ा रहता था। आपको बस उतने समय मिलते थे दो मिनट, बस उस दो मिनट में आपको पहचानना था, उसके कैरेक्टर्स लिखने थे, डायग्राम बनाने थे। स्पॉटिंग एरर में आठ स्पॉटिंग दस स्पॉटिंग होती थी और सटीक टाइम होता था। मुझे आज भी याद है, मुझे पहले ही सबसे दिखा था पिचर प्लांट, और जैसे ही पिचर प्लांट दिखा था उसका डायग्राम तो इतना प्रैक्टिस पे था, इतना प्रैक्टिस पे था, इतना प्रैक्टिस पे था कि मुझे भी नहीं पता है कि वो छह सेकंड में बनता था कि सात सेकंड में। इस लेवल की तैयारी। क्वेश्चन आए तो यहां से हिल जाना चाहिए, चीजें बिल्कुल खिल जानी चाहिए, याद आना चाहिए, ओ my God, सटीक। जब ये वाला गेम चलेगा ना, बहुत कुछ होगा जी, बहुत कुछ होगा।
हाँ, उस टाइम हार्ड लगता था, अब लगेगा इजी। अब पढ़ लियो ना। अब ये क्वेश्चन देखो, अभी कोई कोई आंसर कर रहा था बी, कोई आंसर कर रहा था ए, गंदे। पहला माइटोसिस डिवीजन होगा तो दो डॉटर सेल बनेंगी, दूसरा होगा तो चार, फिर आठ, फिर सोलह, इसलिए पूछा गया है। Next, triglyceride, membrane lipid, steroid, wax, animal hormone, feather and leaves, phospholipid, fat stored in the form of lipid. यहीं से सब पता चल जाता है। जैसे पढ़ा एनिमल हार्मोन, टिक किया स्टेरॉइड, जैसे पढ़ा फीदर एंड लीव्स, टिक किया वैक्स, जैसे पढ़ा फास्फोलिपिड, टिक किया मेम्ब्रेन लिपिड, जैसे पढ़ा ट्राइग्लिसराइड में टिक किया, ये हो गया। ए का फोर, बी का थ्री, सी का वन, ए का फोर, बी का थ्री, सी का वन, डी का two, four three one two, four three one two कहां है? Every one correct. इतनी जल्दी हम तो चाहते हैं मैच द फॉलोइंग का ढेर सारा क्वेश्चन है। ओके साक्षी भारती जी डन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। आप लोग हमेशा से अच्छे करके आए हैं, बस एक बार और अच्छा कर दीजिए। आप लोग हमेशा से अच्छा करके आए हैं, एक बार और अच्छा कर। देखिए क्वेश्चन पूछा है न्यूक्लियोटाइड। अरे भैया न्यूक्लियोटाइड पूछा है इस क्वेश्चन में तो आपको छह सेकंड चाहिए बस। न्यूक्लियोटाइड मतलब टाइड मतलब तीनों, तीनों बोले तो प्यूरिन, पिरिमिडीन, शुगर, फास्फेट। ये क्वेश्चन तो आपका पांच सेकंड में हो गया। डायरेक्ट आंसर भरना था, डायरेक्ट आंसर भरना था। टाइम बचाओ अभियान, ये नहीं कि अच्छा क्वेश्चन पा गए तो ऐसे पढ़ रहे हैं। Nucleotides are formed by purine sugar phosphate, purine pyrimidine phosphate, purine और pyrimidine sugar phosphate, pyrimidine sugar and phosphate. Confuse क्या होगा, लगाया ये, लेकिन टाइम कितना ले लिया, एक मिनट छह सेकंड। दूसरे वाले ने छह सेकंड में क्वेश्चन करके आगे बढ़ के एक मिनट बचा लिया। एग्जाम में मिनट भी बचाना है, और इस वाले क्वेश्चन का जब गोला भरेंगे तो इतना अच्छा गड़बड़ ना होने पाए, और जानबूझ करके गड़बड़ ही हो जाता है। तो अपने आप को संभालना है, टाइम भी मैनेज करना है, है ना सच्चाई? आपकी सच्चाई थी ना जी, सच्चाई थी ना जी, पता है हमें, हमें पता है, आपके नस नस से वाकिफ हैं हम जी। हाँ, एक बार चश्मा पहन के पढ़ेंगे, फिर चश्मा उतार के पढ़ेंगे जी। डन ना? अरे इसमें ओवर कॉन्फिडेंस की कोई बात ही नहीं है। पढ़ लेते हैं क्या मतलब टाइम करेंगे? नो, एग्जाम में टाइम भी बचाया जाता है।
मैच द फॉलोइंग, देखिए कितना अच्छा सा क्वेश्चन है। मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को मैच करें। Prosthetic group, coenzyme, metal ions. ये जो मेटल आयंस होता है ये हमेशा कोऑर्डिनेशन करता है, इसका सही आंसर हो जाएगा कोऑर्डिनेशन। और जो प्रोस्थेटिक होता है वो हमेशा टाइटली होता है, जो कोएंजाइम होता है वो ट्रांजिएंट होता है। इसका क्या हो जाएगा, ए का टू, बी का थ्री, सी का वन। ए का टू, बी का थ्री, सी का वन। जी याद रखिएगा, प्रैक्टिस में रखिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Next, the catalytic efficiency, the catalytic efficiency of two different enzymes can be compared by, कह रहे हैं कि the catalytic efficiency of two different enzyme can be compared by the formation of the product, pH of the optimum value, Km value. अब कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं थी, जैसे ही देखा ओ माय गॉड केएम वैल्यू वाला क्वेश्चन है भाई, टू डिफरेंट एंजाइम को कैसे कंपेयर करते हैं केएम वैल्यू पर। Catalytic efficiency of two different enzymes, ji ji KM value पर, किस पर, केएम वैल्यू पर। Next, the pyrimidine base, the pyrimidine base which confers additional stability to DNA over RNA. वो पिरामिडीन बेस कौन सा है जो ये कन्फर करता है कि ये डीएनए है, ये आरएनए है? तो आप बताएँगे सर वो है थाइमीन। अगर थाइमीन है तो ये डीएनए है, अगर थाइमीन नहीं है तो ये आरएनए है। कौन कन्फर करता है? तो आप बताएँगे थाइमिडीन। जी 55, 45, मैच द फॉलोइंग कॉलम्स, निम्न कॉलम को मैच करें। Bulliform cells, guard cells, lenticels, subsidiary cells. आधा तो माना ऐसे आपको अच्छा हो गया होगा। यहां कह रहा है स्टोमेटा, स्टोमेटा बोले तो गार्ड सेल, यहां कह रहा है बुल्लीफॉर्म सेल्स, स्टोमेटा बोले तो गार्ड सेल, और गार्ड सेल बोले तो बी का वन, बी का वन किसमें है, बी का वन इसमें है। ए का फोर, एसेसरी सेल्स होती हैं। और लेंटिसेल्स क्या होती हैं, लेंटिसेल्स ये एरेटिंग सेल्स होती हैं, exchange of gases, lenticels exchange of gases, subsidiary cells ये भी एसेसरी सेल्स होती हैं। Everyone knows, answer will be D. Time बचाओ, एग्जाम में टाइम बचाना भी महारथी होता है जी। क्लियर? उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पीते हैं, 50% कर लें, 50 का हम लोग काम कर लें। Direction of translocation of organic food are solutes. कह रहे हैं कि डायरेक्शन क्या होता है, ट्रांसलोकेशन क्या होता है, direction of translocation of organic food, organic food का डायरेक्शन क्या होता है? आर सोल्यूट, सोल्यूट का अपवर्ड होता है, डाउनवर्ड होता है, रेडियल होता है, सभी होता है। याद रखना ये फ्लोएम भैया जो है ऑल डायरेक्शन में फूड देते हैं, ये ऑल डायरेक्शन में फूड देते हैं। Answer will be D. All होता है, बिल्कुल होना चाहिए। आंसर विल बी डी, और सभी का आंसर है D is the right answer. Next question, अच्छा question, read the following statement and choose the correct ones. Guttation is the loss of water in the form of liquid droplets from the tips and margin of leaves, correct. Bleeding is the oozing of water droplets from the injured edges of tips. उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि गटेशन में यही होता है, उसके मार्जिन पर वाटर आता है, ब्लीडिंग में भी यही होता है, ड्रॉपलेट्स वहां से बाहर निकलते हैं। 48, अच्छा क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में कभी कंफ्यूज मत होइएगा। अमोनिया से नाइट्रेट कौन बनाता है? अमोनिया से नाइट्रेट कौन बनाता है? तो आप बताएंगे सर अमोनिया से नाइट्रेट बनाता है नाइट्रोमोनास। कौन बनाता है? नाइट्रोमोनास। कहां है? है सर नाइट्रोमोनास और नाइट्रोकोकस। ए का 3। नाइट्राइट को नाइट्रेट में कौन बदलता है? नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलता है, ये नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलता है कौन? नाइट्रोबैक्टर। और नाइट्रेट को नाइट, नाइट्रेट को नाइट्रोजन में कौन बदलता है? स्यूडोमोनास। कैसे याद रखना है? अमोनिया पहले चेंज होती है नाइट्राइट में, तो पहले भैया कौन आते हैं? नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोसोमोनास। फिर नाइट्रेट चेंज होता है किसमें? तो आप बताएंगे सर ये चेंज होता है नाइट्रेट में, तो कौन आता है? नाइट्रोबैक्टर। फिर ये नाइट्रेट चेंज होता है नाइट्रोजन में, तो कौन आता है? स्यूडोमोनास। थोड़ा याद रखना, हमेशा पढ़ना नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोबैक्टर, स्यूडोमोनास। नाइट्रोसोमोनास क्या करता है? नाइट्रोसोमोनास अमोनिया को नाइट्राइट में बदलता है। Consider the following statement. In reductive ammonia amination, in reductive amination, ammonia reacts with alpha ketoglutaric acid and forms glutamic acid. बिल्कुल सही है। ये क्या फ-, बनाता है? तो आप बताएंगे सर ये ग्लूटामिक एसिड बनाता है। आप बताएंगे बिल्कुल सही है। Transamination is the transfer of amino group, बिल्कुल सही है। ट्रांसएमिनेशन क्या होता है? ट्रांसएमिनेशन होता है कि जी, ट्रांसएमिनेशन क्या होता है? ट्रांसएमिनेशन होता है transfer of amino group, amino group का transfer of one group of an organic acid. इसका सही आंसर हो जाएगा 1 और 2 दोनों सही है।
50 number question, which one of the following is an amide? इसमें से कौन सा अमाइड है involve in nitrogen assimilation by plants, जो नाइट्रोजन एसिमिलेशन में यूज होता है। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। जो नाइट्रोजन एसिमिलेशन में यूज होता है उसे हम लोग बोलते हैं, कौन सा अमाइड है जो नाइट्रोजन एसिमिलेशन में यूज होता है, उसका नाम है स्पाराजीन। क्या नाम है? Asparagine is the right answer. क्या नाम है? Asparagine. Asparagine is the right answer. और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का आंसर करेक्ट होगा। Asparagine is the right answer. आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं और आपके जानने वाले लोग जो इंटरेस्टेड हैं, उन सभी के लिए 24 फरवरी से एनसीईआरटी का बैच चलाया जा रहा है। और इस एनसीईआरटी बैच में आप सभी लोगों को ध्यान रखना है, आपके पास ये इंफॉर्मेशन है कि आपको 11th की एनसीईआरटी और आपको 12th की एनसीईआरटी पढ़ाई जाएगी। लेकिन आप ये लोग भी जानते रहिए कि 9th और 10th ये छूटेगी नहीं, ये भी चलेगी, ये भी चलेगी, मतलब इसमें इंक्लूडेड रहेगा। 9th और 10th का मैटर इसमें हम बता बता करके पढ़ाते रहेंगे। और आप अगर इन चारों किताबों को खरीदने जाएँगे तो 1200 रुपए आपके किताब खरीदने में खर्च होंगे, प्लस आपको अपनी मेहनत करनी होगी, फिर जाकर के आप पढ़ पाएँगे। इसलिए आप सभी लोग जो लोग बैच से जुड़े हैं, 2418 रुपए फीस है। शीघ्र एक भी क्लास मिस नहीं होनी चाहिए। आप सभी के एडमिशन जो प्रक्रिया शुरू है वो लगातार कंटिन्यू रहती रहनी चाहिए, क्योंकि इस बैच के माध्यम से आप सभी की प्रिपरेशन बेहतर तरीके से हो जाएगी। और जो ऐसे लोग जो ट्वेल्थ में हैं, ऐसे लोग जो नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं और एनसीईआरटी को बेहतर तरीके से समझ नहीं पा रहे हैं, वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए भी यही लिखकर भेजें, ज्वाइन एनसीईआरटी बायो, और हम आपको डिटेल देंगे। और आपकी फीस 2918 है। आप इस फीस में एनसीईआरटी को बेहतरीन तरीके से पढ़ सकते हैं। आप अपने जानने वाले लोगों को इन्फॉर्म करें, ये आपका फर्ज है और आपसे ये उम्मीद है। TGT, PGT, LT, GIC, KVS, NVS biology के लिए अपनी संस्था में फ्रेश न्यू गोल्ड बैच चलाया जा रहा है, जिसमें एडमिशन की प्रक्रिया लगातार चल रही है। इसमें एडमिशन की प्रक्रिया रात के 1 बजे तक चलती है और इसमें क्लासेस मंडे टू फ्राइडे होते हैं और सैटरडे को प्रैक्टिस सेशन होता है। ये हमारा डिटेल बैच है और इस बैच में हम लोग सभी टॉपिक को एक बेहतरीन से टेक्स्ट बुक को फॉलो करते हुए चल रहे हैं। जैसे हम लोग लोअर बॉटनी पढ़ रहे हैं तो हम आपके सामने लोअर बॉटनी के लिए एक टेक्स्ट बुक सिंह पांडे जैन, आप सभी लोग परिचित हैं इस बुक से, इसे फॉलो कर रहे हैं। इसके अलावा इसमें आप कह सकते हैं मेरा अपना सेल्फ दिल्ली नोट्स फॉलो हो रहा है। इसके अलावा इसमें हम आपके प्रैक्टिस सेशन को भी फॉलो कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर की चीजें फॉलो कर रहे हैं। तो इस तरीके से लोअर बॉटनी को लेके चल रहे हैं और आरएल कोटपाल सर को फॉलो कर रहे हैं, जिसमें हम आपको लेके चल रहे हैं नॉन कॉर्डेट का टॉपिक। इसके अलावा मेडिकल की एक टेक्स्ट बुक लेके चल रहे हैं, मेडिकल की टेक्स्ट बुक चल रहे हैं, आप सभी लोग परिचित होंगे। इसके अलावा दिल्ली के नोट्स चल रहे हैं। पूरे डिटेल बैच के फॉर्म में हमारा ये बैच, बैच रन पर है और इस बैच में, इस बैच की एंडिंग सितंबर में है। ये बैच हमारा सितंबर में फिनिश होगा और इस बैच को हमने 18 नवंबर को शुरू किया है। ये लगभग 10 से 12 महीने का बैच है। इस बैच में पढ़ने वाले लोग 2023 के एग्जाम में, जो भी 2023 का एग्जाम अगस्त सितंबर के बाद होगा, उस तक इनकी प्रिपरेशन बेहतर तरीके से होगी। तो आप सभी लोग, जो लोग अभी तक किसी कारणवश इस बैच से नहीं जुड़ पाए हैं, वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए ज्वाइन TGT PGT LT bio लिखकर भेजें और कुंभकर्ण लोग को जगाने की कोशिश करें कि रिवीजन बैच चल रहा है आपकी अपनी क्लास का, उस बैच में जुड़ें और एप्लीकेशन पर 11:30 बजे क्लास करें। जिनकी प्रिपरेशन अच्छी तरीके से हो गई है, TGT PGT का एग्जाम देना है या जिनको एमपी का एग्जाम देना है और कम समय में ज्यादातर क्वेश्चन को ऐसे कवर किया जाए, वो लोग श्योर टेस्ट सीरीज बैच से जुड़ें। और जो बच्चा, जो व्यक्ति श्योर टेस्ट सीरीज बैच से जुड़ता है या गोल्ड बैच से जुड़ता है, तो उसे हम लोग revision batch free of cost दे रहे हैं, मतलब रिवीजन बैच की कोई फीस नहीं है। तो आप सभी लोग श्योर टेस्ट सीरीज या गोल्ड बैच या ओल्ड बैच, आपको पता है अभी भी एग्जाम ओरिएंटेड बैच में एडमिशन चल रहे हैं, अभी भी लोग ओल्ड बैच में एडमिशन मांग रहे हैं। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, you know the story, 70 दिन वाले लोग। कुछ लोग भैया दुनिया में बहुत ही इंटेलिजेंट हैं, 70 डेज, ये 70 दिन में 500 वीडियो कंप्लीट कर लेते हैं और इसको कंप्लीट करने के बाद रिजल्ट आता है तो ये सिलेक्ट भी होते हैं और फिर ये बताते हैं अरे हमने तो 2.5 महीने ही सीरियसली पढ़ा था और सिलेक्शन हो गया। कुछ लोग 2.5 साल से भी पढ़ते रहते हैं, उनका कुछ नहीं होता, सुनने को मिलता है 2 क्वेश्चन से रुक गया था, 4 क्वेश्चन से रुक गया था, 6 क्वेश्चन से रुक गया था। ये 2.5 महीने वालों का नहीं रुकता, ये सच में एकदम जी जान लगा देते हैं। और जिसके पास केवल एक ऑप्शन होता है सिलेक्शन, वो तो 2.5 महीने में भी बहुत कुछ कर सकता है। 10 वीडियो कंप्लीट की जा सकती है, नो मैटर। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर, डन।
उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें सभी लोगों की क्लियर। आइए दोस्तों चलते हैं प्रश्नों की श्रृंखला पर और देखते हैं अगला question. Nitrifying bacteria, nitrifying bacteria किसे कहा जाता है? नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया क्या काम करता है? Tell me fast. Nitrifying bacteria क्या करता है? Tell me fast. What does nitrifying bacteria do? Nitrifying bacteria क्या करता है? अरे दुख्तर सुल्ताना जी, जी बताने की कोशिश करिएगा सभी लोग। राजेश कुमार जी, पिया बसरा जी, उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर चल रहा होगा। नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया क्या करता है? Converts free nitrogen to nitrogen compound. Wow, बहुत अच्छे। कहां पढ़ा था? नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया अमोनिया को नाइट्रेट में ऑक्सीडाइज करता है, ऑक्सीडाइज करता है, याद रखना, ऑक्सीडाइज करता है। किसको ऑक्सीडाइज करता है? Nitrifying bacteria oxidizes ammonia to nitrates. ये अमोनिया को नाइट्रेट्स में ऑक्सीडाइज करता है, याद कर लेना। ऐसे ही गलती करोगे तो एक बार और तैयारी करना पड़ जाएगा। Hexokinase require divalent cation magnesium two positive ion, बिल्कुल सही। हेक्सोकाइनेज रिक्वायर डाइवैलेंट या bivalent cation Mg2 plus positive ion, reason are magnesium 2 positive और manganese 2 positive combines with ATP to form MgATP2, दोनों सही है, बोथ आर करेक्ट, और इसका सही आंसर हो जाएगा बोथ आर करेक्ट, और रीजन जो है इसका ग्रेट एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की clear. Where excess of carbohydrate is deposited in our body, हमारी बॉडी में एक्सेस ऑफ कार्बोहाइड्रेट कहां डिपॉजिट होता है? मसल्स में, लीवर में, कहां पर डिपॉजिट होता है? किडनी में या मसल्स और लीवर में? लगभग सभी का आंसर आ रहा होगा सर, मसल्स एंड लीवर में। एक्सेस, एक्सेस फैट कहां डिपॉजिट होता है? तो सबका आंसर आ रहा है एक्सेस फैट डिपॉजिट होता है बोथ मसल्स और लीवर में, इसीलिए कुछ लोगों का लीवर फैटी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, मैच द फॉलोइंग कॉलम्स, निम्न कॉलम्स को मैच करें। विटामिन बी ट्वेल्व किसके लिए जाना जाता है? फोलिक एसिड किसके लिए जाना जाता है? नियासिन किसके लिए? राइबोफ्लेविन किसके लिए? विटामिन के किसके लिए? कैल्सीफेरॉल किसके लिए? ये देखिए लिखा है चिलोसिस, क्या लिखा है? चिलोसिस। चिलोसिस जाना जाता है राइबोफ्लेविन के लिए, चिलोसिस।
चिलोसिस जाना जाता है राइबोफ्लेविन के लिए, मतलब डी का 6। और आपका ब्लीडिंग जाना जाता है विटामिन के के लिए, ई का 4, 6, 4। और आपका विटामिन बी ट्वेल्व जाना जाता है पर्नीसियस एनीमिया के लिए, पर्नीसियस एनीमिया के लिए। और फॉलिक एसिड जाना जाता है एनीमिया के लिए। नियासिन जाना जाता है पेलेग्रा के लिए, नियासिन पेलेग्रा के लिए। और कैल्सीफेरॉल ऑस्टियोमलेशिया के लिए। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का क्लियर। ए का 3, बी का 5, सी का 1। ए का 3, बी का 5, सी का 1। ओ माय गॉड। और डी का 6, डी का 6, ई का बी, ई का 4, ओहो, एफ का 2। ये क्या है, दो में सेम मैच हो रहा है क्या? दो में आंसर सेम जा रहा है क्या? नहीं, ये वाला आंसर सही है। नहीं नहीं, ए का 3, ए का 3 ये सही है, ए का 3, बी का 5 ये भी नहीं सही है। ए का 3, बी का 5, सी का 6, सी का 6, नहीं ये भी गलत। ए का 3, बी का 5 ये सही जी। देखिए क्लियर सभी लोगों को। A is correct, A is correct. Okay Soni Nishad ji, Ankita Maurya ji, कौन सा होगा? ए होगा ना जी। आइए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ए 54 जी। Next 55, if RQ is less than 1, if RQ is less than 1 in respiratory metabolism, it would mean that, इसका मतलब क्या होता है? अगर आरक्यू की वैल्यू 1 से कम हो तो इसका मतलब क्या होता है? Carbohydrates are used as respiratory substrat, substrate या organic acid are used as respiratory substrate. The oxidation of the respiratory substrate consumed more oxygen than the amount of carbon dioxide released. <clears throat> The oxidation of the respiratory substrate consumed less oxygen than the amount of carbon dioxide released. आप बताओ आरक्यू कैसे निकालते हैं? CO2 upon O2 consumed eliminate. CO2 जब ऑक्सीजन क्या होगा, जब ऑक्सीजन क्या होगा, जब ऑक्सीजन का मोर अमाउंट हो जाएगा, ऑक्सीजन का मोर अमाउंट हो जाएगा तो उस सिचुएशन में क्या देखने को मिलेगा, उस सिचुएशन में आपको देखने को मिलेगा कार्बन डाइऑक्साइड कम। जब ऑक्सीजन 102 यूज हो जाए और कार्बन डाइऑक्साइड 92 बचे तो इसका जब रेशियो निकालेंगे तो आरक्यू हमेशा एक से कम आएगा। मतलब जब ऑक्सीजन ज्यादा यूज होगी कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में तो हमेशा एक से कम आएगा, और जब ऑक्सीजन कम यूज होगी और कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में तब क्या होगा, तब ये हमेशा एक से ज्यादा आएगा। तो ये क्वेश्चन पूछने का तरीका इसमें कह रहा है लेस ऑक्सीजन, अगर लेस ऑक्सीजन यूज होगी, मान लीजिए ऑक्सीजन यूज हुई 90 और यहां पर है 102, तो ये तो एक से ऊपर आएगा। जब ये ऑक्सीजन ज्यादा यूज होगी तो कम आएगा। ये क्या है concept. During which stage, during which stage in the complete oxidation of glucose are greatest number of ATP molecules formed from ADP. इसमें से कौन सा स्टेज है during which stage in the complete oxidation of glucose, complete oxidation of glucose का कौन सी अवस्था है जिसमें greatest number of ATP molecules बनते हैं एडीपी से। एडीपी से ज्यादा एटीपी किसमें बनते हैं, याद रखना ईटीएस, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, किसमें बनते हैं, ईटीएस में। किसमें बनते हैं, ईटीएस में। जी शिव मुरारी जी नॉट गुड। ज्यादा कहां बनते हैं, तो आप लोगों का आंसर आएगा सर ज्यादा ईटीएस में बनते हैं। कहां बनते हैं, ईटीएस में बनते हैं। Next question, question number 57, name the mechanism used by humans to maintain blood glucose level during prolonged fasting और स्टार्वेशन। उस मैकेनिज्म का नाम बताइए। Name the mechanism used by humans to maintain blood glucose level. व्यक्ति ब्लड ग्लूकोज लेवल कैसे मेंटेन करता है कि ये ब्लड है, इसमें ग्लूकोज का लेवल कैसे मेंटेन करेगा। अगर वो बहुत दिनों से व्रत पर है, बहुत दिनों से वो खाना नहीं खा रहा है, तो कैसे मेंटेन करेगा? जब खाना नहीं खाएगा तो इसका प्रोटीन टूटेगा, इसका फैट टूटेगा। जब इसका प्रोटीन और फैट टूटेगा तो ये न्यू सबस्ट्रेट, न्यू सबस्ट्रेट होगा, मतलब नॉन कार्बोहाइड्रेट होगा। और जब नॉन कार्बोहाइड्रेट को करते हैं तो उसे बोलते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस। क्या बोलते हैं? ग्लूकोनियोजेनेसिस बोलते हैं। और जो लोग दिमाग नहीं लगाएं, जिनका गलत हुआ, चुल्लू भर पानी ले लें, जो उसे बोलते हैं ग्लूकोनियोजेनेसिस। क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं gluconeogenesis. Next question, question number 58 आपकी स्क्रीन पर।
अच्छा question, important question. Photosystem 1 is a photosynthetic pigment system located on the appressed part of grana and thylakoid. कह रहे हैं कि जो फोटोसिस्टम 1 होता है, फोटोसिस्टम 1 होता है, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है, ये कहां पर पाया जाता है? ग्रेना में पाया जाता है, थैलाक्वाइड में पाया जाता है, जो कि क्या है, महागलत है। ये कहां पाया जाता है? तो आप बताएंगे सर ये पाया जाता है थैलाक्वाइड, मतलब लैमेली मेम्ब्रेन में पाया जाता है, ये स्ट्रोमा में पाया जाता है, ये स्ट्रोमा में पाया जाता है, लीस्ट अमाउंट में आप कह सकते हैं कि ग्रेना में पाया जाता है, इसलिए ये क्या है, गलत है। Photosystem 2 is photosynthesis pigment located on the non appressed part of stroma only. ये भी आपका क्या है, ये भी गलत है कि ये केवल स्ट्रोमा ओनली में नहीं पाया जाता है, नॉन अप्रेस्ड पार्ट नहीं होता है, इसलिए आप बताएंगे बोथ स्टेटमेंट आर इनकरेक्ट। इसमें आप बताएंगे सर दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट, दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट हैं जी। इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से देखिएगा, दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट हैं जी। आपसे यहां पूछा है इनकरेक्ट, कौन सा इनकरेक्ट है, choose the correct accordingly. Incorrect and correct accordingly choose करना है, तो आपको बताना है कौन सा इनकरेक्ट है और कौन सा करेक्ट है। तो आप बताएंगे बोथ स्टेटमेंट आर इनकरेक्ट। इंपॉर्टेंट है, एक बार देख लीजिएगा कॉपी में। Thus, in C4 pathway, the first product identified was. C4 pathway का फर्स्ट प्रोडक्ट किसे आइडेंटिफाई किया जाता है? आप सभी का आंसर आ रहा होगा oxalo acetic acid. Oxalo acetic acid किसे? Oxalo acetic acid is the right answer. किसे कंसीडर किया जाता है? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड को कंसीडर किया जाता है। This is the right answer. Next question, carboxylation, phosphorylation, photolysis of water, phosphoglycolate, Nitrosomonas. जैसे ही नाइट्रोसोमोनास का नाम आता है हम सभी लोग समझ जाते हैं सर कीमो। जैसे फोटोलाइसिस का नाम आता है तो हम लोग समझ जाते हैं सर ऑक्सीजन का इवोल्यूशन। जैसे ही नाम आता है कार्बोक्सिलेशन का हम लोग समझ जाते हैं रूबिस्को एंजाइम का कार्य। रूबिस्को एंजाइम का कार्य मतलब ए का थ्री सी का वन, ए का थ्री सी का वन में है, ए का थ्री सी का वन और ई का फोर, ई का फोर। अब क्या बचा? फोटोफास्फोरिलेशन हमेशा किसकी बात करता है? फास्फोरिलेशन हमेशा एटीपी की बात करता है। और फास्फोग्लाइकोलेट किसमें बनते हैं? फोटो रिस्पिरेशन में बनते हैं। आंसर विल बी बी। अब मुझे पूरा यकीन है, भरोसा है आप पर कि अगर मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन दिखेगा तो आप सभी लोग बहुत बेहतर तरीके से करेंगे। और सभी क्वेश्चन पर जरूर से जरूर अपने वक्त अपना कंसंट्रेशन दीजिएगा, क्वेश्चन आपसे बड़ा नहीं होगा। Next system, Calvin cycle can be described under three stages. Calvin cycle तीन स्टेजेस में डिस्क्राइब होती है, वो स्टेजेस कौन-कौन से हैं? तो आप बताएँगे सर कैल्विन साइकिल जो तीन स्टेज में डिवाइड होती है वो तीन स्टेज होते हैं। पहला होता है कार्बोक्सिलेशन, दूसरा होता है रिडक्शन, तीसरा होता है रीजनरेशन। हम लोगों ने कहीं नहीं पढ़ा था लिगेशन। वन, थ्री और four is the right answer. तीन स्टेप होते हैं, कार्बोक्सिलेशन, रिडक्शन और regeneration. Carboxylation, reduction and regeneration. Nikita Gupta ji, P S one जो होता है वो लैमिली में पाया जाता है, स्ट्रोमा में पाया जाता है, वो लैमिली में पाया जाता है, स्ट्रोमा में भी पाया जाता है, ध्यान रखिएगा जी। और थाइलाक्वाइड में भी पाया जाता है, तीनों जगह पाया जाता है, याद रखिएगा। Photophosphorylation in chloroplast is most similar to the, कह रहे हैं कि फोटोफॉस्फोरिलेशन क्लोरोप्लास्ट में जो होता है वो मोस्ट सिमिलर होता है जो होता है माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन। इन दोनों लेवल पर क्या होता है, एटीपी का फॉर्मेशन होता है। इन दोनों लेवल पर क्या होता है, एटीपी का फॉर्मेशन होता है। पॉइंट शुड बी लर्न। पूछे कभी photophosphorylation in chloroplast is most similar to the, तो आंसर आएगा माइटोकॉन्ड्रियल ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन। एकदम अच्छे से सारे क्वेश्चन पर पूरा मनन करना है, बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ते जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 आपकी स्क्रीन पर। Go through the following matches regarding the plant movement. Plant movement के रिगार्डिंग इस मैचेस पर जाइए। पहला है आपका फोटोनेस्टी, पहला क्या है फोटोनेस्टी, दूसरा है कीमोनेस्टी, तीसरा है कीमोनेस्टी। ऑप्शन है opening and closing of sunflower, opening and closing of sunflower, sunflower की ओपनिंग एंड क्लोजिंग ये डिपेंड करती है प्रकाश पर। जब प्रकाश पड़ता है तो खुल जाता है, जब प्रकाश नहीं पड़ता है तो बंद हो जाता है। इसका मतलब फोटो मतलब प्रकाश की उपस्थिति में, नेस्टी मतलब होता है मूवमेंट, मूवमेंट ऑफ पेटल्स होता है, movement of petals, petals is the part of flower. तो ये पहला वाला ऑप्शन क्लियर है। दूसरा कीमोनेस्टी, कीमोनेस्टी मतलब होता है अट्रैक्शन, मतलब movement towards chemical. Insectivorous plant having motile trap mechanism. ये क्या करते हैं, हमेशा मोटाइल ट्रैप मैकेनिज्म रखते हैं जिससे ये कीमोनेस्टी करते हैं। यहां लिखा है movement of sperms of ferns and mosses towards archegonia, इसे हम लोग बोलते हैं कीमोटैक्सी। क्या बोलते हैं? कीमोटैक्सी। कीमोटैक्टिकली क्या होते हैं? स्पर्म या एंथ्रोजॉइड्स अट्रैक्ट होते हैं। इसलिए आप कहेंगे सर ये तो गलत है क्योंकि इसके लिए कीमोनेस्टी नहीं आएगा। समझ आया? इसके लिए कीमोनेस्टी नहीं आएगा। लाइफ साइंस जी सब नहीं सही है। कीमोनेस्टी का मतलब होता है मूवमेंट ऑफ फ्लावर पार्ट्स। और आपको ब्रायोफाइटम पढ़ाया है कि मासेस टुवर्ड्स आर्चिगोनिया जो जाते हैं उसे कीमोटैक्टिक बोलते हैं। कीमोटैक्टिकली क्या बोलते हैं? कीमोटैक्टिकली बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कीमोटैक्टिकली बोलते हैं। आंसर विल बी 1 और 2 ए।
Answer will be A. Next, match the following columns, निम्न कॉलम्स को मैच करें। Thigmotropism, photonasty, thermonasty, haptonasty, seismonasty. इसमें जो हम सबसे अच्छा जानते हैं और आप कौन सा जानते हैं, उधर देखिए, ऑक्सैलिस, Drosera, Cucurbitaceae, Mimosa pudica, Crocus. अब कोई ये ना बता देगा कि थिग्मोट्रॉपिज्म का मतलब होता है मिमोसा प्यूडिका को छुएँगे तो वो टच के मारा क्या होती है, वो टच के मारा जो है छोटी हो जाती है, तो थिग्मो, उसे थिग्मोट्रॉपिज्म नहीं कहते, उसे कहते हैं थिग्मोनेस्टी। अगर लिखा होता थिग्मोनेस्टी तो आप टिक करते थिग्मोनेस्टी मिमोसा प्यूडिका, लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ लिखा है थिग्मोट्रॉपिज्म, क्या लिखा है, थिग्मोट्रॉपिज्म लिखा है। और थिग्मोट्रॉपिज्म कौन शो करता है, ये कुकरबिटेसी पौधे शो करते हैं, टच करते हैं, मतलब उनमें क्या निकलता है, आप बताते हैं कि उसमें जो है टेंड्रिल्स होते हैं, वो दीवार से टच करते हैं, घूमते हुए आगे बढ़ते हैं, इसे बोलते हैं thigmotropism. Thigmotropism, this is the thigmotropism, तो इसका हो जाएगा थिग्मोट्रॉपिज्म। और सिस्मोनेस्टी को बोलते हैं थिग्मोनेस्टी, सिस्मोनेस्टी को बोलते हैं सिग्मो, थिग्मोनेस्टी, सिस्मोनेस्टी का हो जाएगा मिमोसा प्यूडिका। उम्मीद करते हैं ई का 4 और ए का 3, सभी को क्लियर। और उसके बाद बी पर आ जाइए, बी फोटोनेस्टी, फोटोनेस्टी किसमें देखने को मिलता है, ऑक्सैलिस, प्रकाश की ओर मूव, मूव करता है ऑक्सैलिस। यहां देखिए थर्मोनेस्टी, कौन आ गया, thermonasty, most most important thermonasty. Thermonasty कौन शो करता है, टेम्परेचर, क्रोकस। और हैप्टोनेस्टी शो करता है, हैप्टोनेस्टी ड्रोसेरा। जी याद कर लीजिएगा क्योंकि ये गलत नहीं होना चाहिए, ये सब गलती का मतलब आफत, लता की तरह। हाँ, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए का 3, बी का 1, सी का 5, डी का 2, डी का, डी का 2, डी का 2, सी, सी जी, C correct. Next 65, hormones which replaces the requirement of vernalisation. कौन सा हार्मोन है जो वर्नलाइजेशन को रिप्लेस कर सकता है, कौन सा हार्मोन है, आंसर विल बी जिब्रेलिन। कौन सा हार्मोन है, जिब्रेलिन हार्मोन है जो रिप्लेस कर सकता है वर्नलाइजेशन को। वर्नलाइजेशन को कौन रिप्लेस कर सकता है, Gibberellin. Choose the incorrect pair, इसमें से कौन सा इनकरेक्ट पेयर है, ऑक्सिन ग्रो करने में मदद करता है, जिब्रेलिन जिब्रेला फ्यूजिकुराई के नाम से जाना जाता है, साइटोकाइनिन हेरिंग स्पर्म डीएनए में पाया जाता है, एबीए फ्लावरिंग हार्मोन होता है, महागलत। एबीए एंटी एब्सिसिक एसिड, ये एब्सिसिक एसिड फ्लावरिंग हार्मोन नहीं होता, फ्लावरिंग हार्मोन के नाम से किसको जाना जाता है, तो आप बताएँगे सर फ्लोरिजन को जाना जाता है। Next question, Which of the following molecules can be digested by pancreatic juice? इसमें से कौन सा मॉलिक्यूल है जो पैंक्रियाटिक जूस द्वारा डाइजेस्ट होता है? इसमें से कौन सा मॉलिक्यूल है जो पैंक्रियाटिक जूस के द्वारा डाइजेस्ट होता है? 66 नंबर क्वेश्चन, इसमें से कौन है? पैंक्रियाटिक जूस आप जानते हैं, पैंक्रियाटिक जूस की खास बात यह होती है कि पैंक्रियाटिक जूस में ये एंजाइम, ऐसे ऐसे एंजाइम होते हैं जो फैट को भी डाइजेस्ट करते हैं, प्रोटीन को भी डाइजेस्ट करते हैं, स्टार्च को भी डाइजेस्ट करते हैं, न्यूक्लिक एसिड को भी डाइजेस्ट करते हैं, इसलिए कार्बोहाइड्रेट को भी डाइजेस्ट करते हैं। इसलिए आप बताएँगे सारा डाइजेशन का गेम पैंक्रियाटिक जूस ही करता है, क्योंकि पैंक्रियाटिक जूस जो होता है वो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है और इस पैंक्रियाटिक जूस के माध्यम से सब कुछ डाइजेस्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 68 आपकी स्क्रीन पर। उम्मीद करते हैं everyone clear. In which part of small intestine starch is digested? कौन से पार्ट में स्टार्च डाइजेस्ट होता है? कौन से पार्ट में स्टार्च डाइजेस्ट होता है? उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि किस पार्ट में स्टार्च डाइजेस्ट होता है। तो सभी लोगों का आंसर होगा सर ड्यूडिनम में पैंक्रियाटिक आके मिलता है, वहीं पर डाइजेशन होता है। इलियम और जेजुनम में यहां पर एब्जॉर्प्शन की क्रिया बेहतर तरीके से होती है। पैंक्रियाटिक जूस आके कहां मिलता है? आप सभी लोगों का आंसर पता है कि पैंक्रियाटिक जूस आकर मिलता है ड्यूडेनम में, और ड्यूडेनम में ही इसका डाइजेशन होता है सबसे ज्यादा। Next question 69, read the following statement. निम्न स्टेटमेंट को पढ़िए। Read the following statement. The falciform ligaments in man connects liver with diaphragm. कह रहे हैं कि फाल्सीफॉर्म लिगामेंट होता है जो मैन में कनेक्ट करता है लीवर को किससे? डायाफ्राम से। बिल्कुल सही है। Carboxypeptidase required zinc for its activity, बिल्कुल 100% जिंक, जिंक की रिक्वायरमेंट होती है कार्बोक्सीपेप्टाइडेज में। Release of pancreatic juice is stimulated by glucagon hormone, महागलत, ग्लूकागॉन हार्मोन नहीं होता, सिक्रेटिन हार्मोन होता है। इस सिक्रेटिन हार्मोन के द्वारा पैंक्रियाटिक जूस सिक्रीट होता है, इसलिए तीसरा वाला गलत है। Choose the option containing incorrect statement, only 3 is the right answer. केवल 3 इसका सही आंसर होगा। यहां पर इनकरेक्ट पूछा है, जब इनकरेक्ट पूछा है तो आंसर विल बी क्या हो जाएगा? आंसर विल बी जो है सी। यहां पर अब होश में यह भी रहना है, क्वेश्चन में देखना है क्या पूछा है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है तो आंसर हो जाएगा केवल 3। इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन है? केवल 3। Which one of the following, इसमें से कौन है combination of vitamin are synthesized by bacteria, इसमें से कौन सा कॉम्बिनेशन है जो बैक्टीरिया द्वारा सिंथेसिस होती है? आप बताएँगे सर बैक्टीरिया के द्वारा सिंथेसिस होती है विटामिन बी ट्वेल्व की और के की। विटामिन बी ट्वेल्व और के ये बैक्टीरिया द्वारा सिंथेसाइज होते हैं।
Vitamin B twelve and K are synthesized by bacteria. Bacteria द्वारा कौन सिंथेसाइज होते हैं? तो आप बताएंगे बैक्टीरिया द्वारा सिंथेसाइज होते हैं विटामिन ट्वेल्व और के। जी, उम्मीद करते हैं यहां तक का आंसर आप सभी लोगों का बेहतरीन तरीके से क्लियर। जी देवदत्त शर्मा जी बिल्कुल डन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 71 आपकी स्क्रीन पर। Exchange of oxygen and carbon dioxide between the blood and tissue is based on. कह रहे हैं कि exchange of oxygen and carbon dioxide between the blood and tissue is based on, किस पर बेस्ड होता है? याद करिए हमने बताया था प्रेशर पर बेस्ड होता है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पर बेस्ड होता है। प्रेशर पर, पार्शियल प्रेशर पर और कंसंट्रेशन ग्रेडियंट पर बेस्ड होता है। Next question, the factor which does not affect the rate of alveolar diffusion is, कौन सा फैक्टर है जो अफेक्ट नहीं करता है? The factor which does not affect the rate of alveolar diffusion is, कौन सा है जो एल्वियोलर डिफ्यूजन को अफेक्ट नहीं करता? सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस ये करता है, थिकनेस ऑफ द मेम्ब्रेन करता है, प्रेशर ग्रेडियंट करता है, कौन नहीं करता है? रिएक्टिविटी ऑफ गैसेस ये नहीं करता है। उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का answer correct, D is the right answer. Next question पर चलते हैं 73, blood does not become acidic although it carries carbon dioxide. कह रहे हैं कि ब्लड जो होता है ये एसिडिक नहीं होता, blood is not acidic, does not become acidic although यद्यपि यह इट कैरीज कार्बन डाइऑक्साइड। कह रहे हैं कि ये कार्बन डाइऑक्साइड कैरी करता है लेकिन ये एसिडिक नहीं होता है। इसके लिए जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है वो बफर होता है। बफर या ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है in CO2 transport buffer play an important role. ये बफर जो है ये इस मीडियम को मेंटेन करता है जिससे कार्बन डाइऑक्साइड होने के बावजूद भी ये ब्लड जो होता है वो बेसिक नहीं होता, वो, वो एसिडिक नहीं होता, वो बेसिक होता है। डज नॉट बिकम एसिडिक, ये एसिडिक नहीं होता, due to which buffer plate play an important role during carbon dioxide transport. Binding of carbon dioxide to oxyhaemoglobin, अच्छा क्वेश्चन है। Binding of carbon dioxide to oxyhaemoglobin occurs when, ये कब होगा? ये कब होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीहीमोग्लोबिन से बाइंड करे? ये कब होगा? Binding of carbon dioxide to oxyhaemoglobin ये कब होगा? जब पार्शियल प्रेशर कार्बन डाइऑक्साइड का ज्यादा होगा और ऑक्सीजन का कम होगा तब। कब कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीहीमोग्लोबिन से कब बाइंड करेगी? तो आप बताएंगे ऑक्सीहीमोग्लोबिन से तब बाइंड करेगी जब पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का कम होगा। डन, बस इतना याद रखना है, जब पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का कम होगा तब ये बाइंड करेगी।
क्लियर? उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की बेहतरीन तरीके से क्लियर। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की बेहतरीन तरीके से clear. Tell me fast. Next question 75, match the disorder given in column 1 with symptoms given under column 2. Choose the answer which gives the correct combination of the alphabets with the numbers. Tell me fast. Asthma, bronchitis, rhinitis, emphysema. आप क्या सोचते हैं? I don't know, लेकिन जैसे हम देखते हैं राइनाइटिस, राइनाइटिस मतलब नाक से संबंधित, inflammation of nasal tract, answer will be ये। अस्थमा, अस्थमा जैसे नाम आता है, स्पाज्म, ऐठन, ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकाइटिस जैसे नाम आता है, हम लोग क्या समझते हैं? इन्फ्लामेशन इन ब्रोंकाई। एम्फाइसीमा क्या होता है? तो आप बताएंगे बिल्कुल फूला हुआ एल्वियोलाई को एम्फाइसेमा कहते हैं। एम्फाइसेमा, ए का 2, बी का 4, सी का 1, ए का 2, बी का 4, सी का 1, डी का 3। Answer will be D, answer will be D. इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा D. Coughing and sneezing are necessary. क्या दोस्तों कफिंग और स्नीजिंग नेसेसरी होता है? Coughing and sneezing are necessary. क्या कफिंग और स्नीजिंग नेसेसरी होता है? जी बताइएगा, बताइए क्या कफिंग स्नीजिंग नेसेसरी होता है? हाँ भाई नेसेसरी होता है। Coughing and sneezing are reflex action, ये रिफ्लेक्स एक्शन के द्वारा होता है। आप सभी का आंसर आएगा यस सर, दोनों सही हैं लेकिन दोनों एक्सप्लेनेशन नहीं है। दोनों सही हैं लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं है, अपनी जगह पर दोनों फैक्ट सही हैं। Lymph is a colourless fluid containing specialised, lymph is a colourless fluid containing specialised, क्या रखते हैं ये? तो आप बताएंगे सर कंटेनिंग स्पेशलाइज्ड लिम्फोसाइट्स, इसमें स्पेशलाइज्ड लिम्फोसाइट्स होते हैं। क्या होते हैं? इसमें स्पेशलाइज्ड लिम्फोसाइट्स होते हैं। B is the right answer. क्या right answer? B is the right answer. 78, ECG is the measure of, ECG किसको मेजर करता है? रेट ऑफ हार्ट बीट को, वॉल्यूम ऑफ ब्लड पंप को, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन को, या डिफरेंस इन इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को। सभी का आंसर आ रहा होगा। ईसीजी किसको मेजर करता है? ईसीजी मेजर करता है डिफरेंस इन इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल। ये इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल को डिफरेंस को मेजर करता है। किसको मेजर करता है? इलेक्ट्र-, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल के डिफरेंस को मेजर करता है। Open circulatory system is found in, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है आर्थ्रोपोड्स एंड मैमल्स में, मोलस्क एंड एवीज में, आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्का में, मैमल्स एंड एवीज में। सभी का आंसर आ रहा होगा आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्का में ये ओपन टाइप का ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर चल रहा होगा, C is the right answer. Next question, question number 80 आपकी स्क्रीन पर। Neural centre in medulla oblongata can moderate the cardiac function through. कह रहे हैं कि neural centre in medulla oblongata, जो न्यूरल सेंटर होता है मेडुला ऑब्लांगाटा में, जहां से स्नीजिंग होती है, कफिंग होती है, can moderate the cardiac function through किसके द्वारा? आप बताएंगे एएनएस, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के द्वारा। 80 का ए आंसर करेक्ट है। उम्मीद करता हूं लगभग सभी लोगों का क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। एएनएफ मैकेनिज्म, जैसे नाम आता है ANF mechanism, what will you think? आप लोग क्या सोचते हैं? काउंटर करंट मैकेनिज्म आपको हमने बताया है। अब आपसे पूछा है एएनएफ मैकेनिज्म क्या होता है, आप बताइएगा दोस्तों। एएनएफ मैकेनिज्म सर होता है रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म। ये क्या होता है? ये रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म होता है। याद रखना मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने काउंटर करंट मैकेनिज्म याद किया है, वैसे याद रखिए एएनएफ मैकेनिज्म क्या होता है। ये होता है रेनिन, ये होता है renin angiotensin mechanism, angiotensin mechanism, इसे हम लोग एनजियोटेंसिन मैकेनिज्म के नाम से जानते हैं। Osmoreceptors important, osmoreceptors in the body is activated by the change in, कह रहे हैं कि आस्मोरिसेप्टर्स जो होते हैं वो बॉडी में किसके द्वारा चेंज होते हैं? तो आप बताएंगे सर आस्मोरिसेप्टर्स ब्लड वॉल्यूम के द्वारा भी चेंज होते हैं, बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम के द्वारा भी चेंज होते हैं, आयनिक कंसंट्रेशन के द्वारा भी चेंज होते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज। ये किसके द्वारा चेंज होते हैं? ऑल ऑफ दीज के द्वारा चेंज होते हैं। जी उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें सभी लोगों की क्लियर। एएनएफ जी, एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म, रेनिन कहां होती है? किडनी में, याद रखिएगा। Out of the four, out of the four parts given below, which parts play significant role in forming concentrated urine? इसमें से कौन सा पार्ट है जो कंसंट्रेटेड यूरिन बनाने में मदद करता है? कौन सा पार्ट है जो कंसंट्रेटेड यूरिन बनाने में मदद करता है? तो आप बताएंगे सर इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है loop of Henle. Bowman capsule filter करता है, ग्लोमेरुलस फिल्टर करता है, वासा रेक्टा, ये दोनों पार्ट हैं जो यूरिन को कंसंट्रेट करते हैं। मतलब दो, एक और चार, एक और चार करेक्ट आंसर। याद रखना कि पूछे अगर किसमें से कौन है जो यूरिन को कंसंट्रेटेड बनाता है, तो लूप ऑफ हेनले 100%, उसके बाद वासा रेक्टा दिया है तो ये भी आंसर करेक्ट है। ये दोनों मिलकर के यूरिन को कंसंट्रेट करते हैं, यूरिन को कंसंट्रेटेड बनाते हैं। याद रहेगा।
जी टेल मी फास्ट, याद रहेगा सभी को जी, बताने की कोशिश करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 84 आपकी स्क्रीन पर। Choose the mismatched part of the nephron with their function. इसमें से कौन सा मिसमैच्ड पार्ट है? बॉमन कैप्सूल फिल्ट्रेशन करता है, बिल्कुल सही है। पीसीटी सोडियम पोटेशियम आयन का रीएब्जॉर्प्शन करता है, बिल्कुल सही है। Loop of Henle urine concentration करता है, बिल्कुल सही है। रीएब्जॉर्प्शन ऑफ ग्लूकोज, नहीं दोस्तों, ये पीएच को मेंटेन करता है। ये क्या करता है? पीएच को मेंटेन करता है, इसलिए डीसीटी गलत है। ये डीसीटी क्या है? ये गलत है जी। और लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। जब ऐसे क्वेश्चन आया करें दोस्तों तो खूब सारा मतलब टाइम बचा करके आंसर फटाक से देकर के आगे बढ़ना है। Transport of electrolytes through loop of Henle takes place by, करें कि जो इलेक्ट्रोलाइट का ट्रांसपोर्ट होता है लूप ऑफ हेनले के द्वारा, transport of electrolytes through loop of Henle takes place by किसके द्वारा होता है? एक्टिवली, पैसिवली। याद रखिएगा, इसमें डायग्राम में आपको पढ़ाते समय बताया है, यहां पर दोनों होता है। लूप ऑफ हेनले में जो ट्रांसपोर्ट होता है इलेक्ट्रोलाइट्स का वो एक्टिवली भी होता है और पैसिवली भी होता है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 86 आपकी स्क्रीन पर। Which one is incorrectly matched, इसमें से कौन सा इनकरेक्टली मैच्ड है? देखिएगा दोस्तों, ये है टेंडॉन। टेंडॉन कनेक्टिव टिश्यू होता है, बच्चा बच्चा जानता है। स्मूथ मसल्स इनवॉलेंट्री होती हैं, बिल्कुल सही है। रेड मसल्स मायोग्लोबिन में पाया जाता है, बिल्कुल सही है। ट्रोपोनिन ये फाइब्रस प्रोटीन नहीं होती, ये कार्डियक हार्ट में पाई जाने वाली प्रोटीन होती है, हार्ट में पाई जाने वाली प्रोटीन होती है, इसे ट्रोपोनिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? हम लोग ट्रोपोनिन बोलते हैं। और ट्रोपोनिन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है जी, ट्रोपोनिन मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है और जानते रहना है, ये हार्ट के मसल्स में पाई जाती है, हार्ट मसल्स में पाई जाने वाली प्रोटीन होती है। उम्मीद करते हैं सभी को याद रहेगा। ड्यूरिंग स्केलेटल मसल्स, जब स्केलेटल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है व्हाट विल हैपन, जब स्केलेटल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है व्हाट विल हैपन, यहां पर जब आपको चीजें याद रहेंगी तभी कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है। तो क्या होता है during skeletal muscles contraction? Following event occurs, कौन सा इवेंट होता है? I band shorten, A band shortens, H zone shorten, sarcomere contract, ATP changes into ADP. महागलत, इसमें केवल एक काम होता है, ए बैंड शॉर्टन। जो ए बैंड होता है वो शॉर्ट हो जाता है। वो आपको कैसे याद रहेगा, आप बेहतरीन तरीके से समझेंगे तब याद आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप बताएंगे, केवल तीन, सॉरी, एच जोन शॉर्टन, ये जो एच जोन है ये शॉर्टन हो जाता है। बी का मतलब हमने सोचा ये क्या हो जाता है, ओनली थ्री, एच जोन शॉर्टन हो जाता है। ये पॉइंट याद रखिएगा, इसमें एच जोन शॉर्टन हो जाता है, ओनली एच जोन।
एच जोन शॉर्टन हो जाता है, ये बात को ध्यान रखिएगा। Next 88, match the following, humerus and ulna, malleus and stapes, sternum and ribs, clavicle and glenoid. उम्मीद करता हूँ सभी लोग फटाफट समझ गए होंगे। मैलियस एंड स्टेपीज किसकी बात करता है? ईयर ऑसिकल की बात करता है। और ये पेक्टोरल गर्डिल किसकी बात करता है? ये बात करता है, ये आपकी बात करता है क्लेविकल की। ह्यूमरस, अब दो हो गए, डी का फोर, बी का वन, बी का वन, डी का फोर। ए का देखिए, एक्सियल मसल्स होती हैं, ह्यूमरस और अल्ना एक्सियल मसल्स होती हैं, और स्टर्नम और रिब्स अपेंडिकुलर स्केलेटन होता है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ए। ये सब क्वेश्चन ये बताते हैं कि इस तरीके की आपको ज्ञान जरूरी होना चाहिए। Choose the correct statement, correct statement को चूज करें। देखिए कितना अच्छा है ये, एनसीईआरटी इस क्वेश्चन को जरूर उठाती है। Synovial joints are freely movable, ball and socket and hinge joints are the synovial joints. Synovial joints are characterized by synovial cavity with fluid between the articulating surface of the bones या ऑल। आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा। Synovial joints are freely movable, बिल्कुल सही है। Ball and socket and hinge joints are, बिल्कुल सही है, एग्जांपल है। Synovial joints are characterized by synovial cavity, बिल्कुल सही है, इसका सही आंसर होगा ऑल द एबव। उस दिन साइनोवियल जोन जब पढ़ रहे थे आप ज्वाइंट्स, तो उसमें ये पॉइंट्स आए थे। इसका आंसर हो जाएगा all the above. Next question पर चलते हैं, question number 90, blind spot is called so because of. Blind spot को ब्लाइंड स्पॉट क्यों कहते हैं? The presence of photoreceptor cells, presence of optic nerves, absence of photoreceptor cells. आप सभी का आंसर आ रहा होगा C, absence of optic nerve cells, इसीलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसीलिए इसको हम लोग ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। Which of the following is are correct for pupil of human eye? Human eye के प्यूपिल के लिए कौन सा करेक्ट है? ह्यूमन आई के प्यूपिल के लिए कौन सा करेक्ट है? प्यूपिल की बात हो रही है दोस्तों। It is the aperture surrounded by the iris, बिल्कुल सही, ये अपर्चर होता है, आइरिस से सराउंड होता है। The diameter of pupils is regulated by muscles fibre of iris, बिल्कुल करेक्ट है, उसका डायमीटर इसी से कम ज्यादा होता है। It is a transparent crystalline structure attach to the ciliary body, ये ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर होता है, सिलियरी बॉडी से अटैच होता है। इसका सही आंसर होगा all of the above. Pupil के बारे में ये जो कॉन्सेप्ट है ये ऑल ऑफ द एबव को बताता है, और आप लोगों को बेहतरीन तरीके से एक दो बार इससे होकर जाना है, एक दो बार इससे होकर जाना है। Next question 92, which of the following statement is are correct? इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? आई होप सो कि आप सभी का करेक्ट आंसर आएगा। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Dendrites are long fibres with branched distal end.
कह रहे हैं कि dendrites are long fibres with branched distal ends, नहीं दोस्तों। एक्सॉन आर शॉर्ट फाइबर्स, महा गलत। Cell body of neuron contains cytoplasm, nucleus and cell organelle, Nissl granules, आप कहेंगे यस सर ये सही। Cell body of neurons contains cytoplasm, nucleus with cell organelles and Nissl granules. यही सब का काम करना है एनसीईआरटी में। जैसे अभी यहाँ पे क्वेश्चन बता के आगे बढ़ जा रहे हैं, एनसीईआरटी में ऐसा नहीं होगा। एनसीईआरटी में एक एक चीज क्लियर होगी, फिर जब ये क्वेश्चन सामने आएँगे तो मुझको बताने की जरूरत नहीं होगी, आप एप्लीकेशन पर हैंडल करेंगे, इसका ये आंसर होगा जी। फिर आप खुद पढ़ के बताएँगे अच्छा ये गलत। नेक्स्ट, मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को मैच करें। गैस्ट्रिन बच्चा बच्चा जानता है, सिक्रेटिन बच्चा बच्चा जानता है, सिक्रेटिन जी, सीसीके, जीआईपी। जैसे ही आपसे पूछा जीआईपी आप बताएँगे इनहिबिट गैस्ट्रिक सिक्रीशन। जैसे आपसे पूछा CCK acts on gall bladder, जैसे पूछा secretin stimulate secretion of H two O bicarbonate और सिक्रीशन ऑफ एचसीएल। ए का फोर, बी का थ्री, ए का फोर, बी का थ्री, सी का टू, डी का one, four three two D, four three to one, four three to one कहाँ है, फोर थ्री टू जी। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट जी। लगभग सभी लोगों का बेहतरीन तरीके से हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर आ रहा होगा। Upasana ji, next question 94, medulla oblongata causes reflex action like vomiting, coughing and sneezing. बच्चा बच्चा नहीं, हर सारी दुनिया के लोग कहते हैं ये सही है। ये मेडुला ऑब्लांगाटा है, जो पढ़े लिखे नहीं है वो भी जानते हैं। अगर किसी को उल्टी आती है, खांसी आती है, तो दादी माँ, माँ अपने बच्चे के मेडुला ऑब्लांगाटा को थपथपाने लगते हैं। और जो अभी थोड़ा सा बड़ा हुआ है, पांच छह साल का हुआ है, सात साल का हुआ है, अगर उसके सामने कोई बच्चा खांसने लगता है तो वो भी यहाँ थपथपाने लगता है। क्यों? क्योंकि उसको भी पता है मेडुला ऑब्लांगाटा रिफ्लेक्स एक्शन के द्वारा काम करता है, और जब खटखटाता है तो जब यहाँ थपथपाता है तो खांसी रुक जाती है। मतलब कोई जाने या ना जाने, आपको तो जानना ही चाहिए। This is right. It has many nerve cells, इसमें बहुत सारी नर्व सेल्स होती हैं विच कंट्रोल्स ऑटोनॉमिक रिफ्लेक्स, जो ऑटोनॉमिक रिफ्लेक्स को कंट्रोल करती हैं। Medulla oblongata causes reflex action. उम्मीद करते हैं एवरीवन क्लियर, उम्मीद करते हैं everyone clear, both are correct and explain also जी। 94 का ए। नेक्स्ट चलते हैं 95, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। Embryo sac is also called, embryo sac को और किस नाम से जानते हैं? बच्चा बच्चा जानता है sir, embryo sac is also called female gamete, महागलत, सिनर्जिट महागलत, एग ऑफ एंजियोस्पर्म महागलत, इट इज कॉल्ड गैमेटोफाइट। इसे हम लोग गैमेटोफाइट के नाम से जानते हैं।
जी, फीमेल गैमेटोफाइट कह सकते हैं आप, फीमेल गैमेट नहीं, फीमेल गैमेट को एग कहते हैं। सिनर्जिड्स आर, ये सिनर्जिड्स कैसा होता है? हैप्लॉइड, डिप्लॉयड, ट्रिप्लॉयड, टेट्राप्लॉयड। आप सबका आंसर आएगा सिनर्जिड्स आर हैप्लॉइड। सिनर्जिड्स कैसे होते हैं? सिनर्जिड्स हैप्लॉइड होते हैं। आई होप सो सभी लोगों का करेक्ट। जी जी विनय मैनी जी, फीमेल गैमेटोफाइट नहीं है तो हम लोग गैमेटोफाइट टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 97, इन चास्मोगैमी, अगर हम चश्मा लगा के देखेंगे तो आपको कौन सा फ्लावर दिखेगा दोस्त? चश्मा लगा के देखोगे तो कौन सा फ्लावर दिखेगा? तो आप लोग बताएँगे सर जब चश्मा लगा के दिखेंगे तो ओपन फ्लावर दिखेगा, और जब चश्मा बंद करके देखेंगे तो क्लिस्टोगैमी फ्लावर दिखेगा। तो open flower is the right answer. याद रखना चश्मो, चश्मों में कौन सा होगा? Open. PEC primary endosperm cell, याद आया? ये आपने एनसीईआरटी में ही पढ़ा था। Primary endosperm cell is formed. Primary endosperm cell कब बनता है? तो आप बताएँगे सर जब ट्रिपल फ्यूजन हुआ था तो ट्रिपल फ्यूजन के बाद इंडोस्पर्म की जो कहानी बदली थी वो पहले प्राइमरी इंडोस्पर्म ही आया था। पहले कौन आया था? पहले प्राइमरी इंडोस्पर्म ही आया था, और इस आधार से इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा after triple fusion. Next question 99, out of the following choose the post fertilization events. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि आपको बताना है out of the following choose the post fertilization events. इसमें से कौन सा है जो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स, मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद होता है। तो किसी का मन कर रहा हो इंडोस्पर्मोजेनेसिस, महागलत है। जो एंजियोस्पर्म होते हैं उसमें ये फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है, लेकिन जो इसके पहले होते हैं जिम्नोस्पर्म तक, उसमें फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, इसलिए ये क्या है? गलत। एम्ब्रियोजेनेसिस, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, जी महागलत। इसमें ऑर्गेनोजेनेसिस, ऑर्गेनोजेनेसिस का फॉर्मेशन होता है, ये कब होता है? ये फर्टिलाइजेशन के बाद होता है, और आप सबका आंसर आएगा सी। क्लियर जी, लगभग सभी लोगों का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। लास्ट क्वेश्चन सेशन का, लास्ट क्वेश्चन, हम लोग अगले दिन और क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन अभी और थे लेकिन ज्यादा लंबा हो जाता, इसलिए आपके लिए और क्वेश्चन नहीं, 200 क्वेश्चन साथ में थे, लेकिन आपको 11 बज जाते गड़बड़ हो जाता, इसलिए हमने 100 करा दिया है, 100 अगले दिन करा देंगे। Find out the correct statement, correct statement को फाइंड आउट करिए। पार्थेनोकार्पिक फ्रूट्स आर सीडलेस, बिल्कुल सही। Parthenocarpy is developed by hormones, बिल्कुल सही। Parthenocarpy seeds are developed by fertilized ovary, महागलत। इसका सही आंसर हो जाएगा पार्थेनोकार्पी Fruit is are seedless, parthenocarpy is developed by hormones. A और बी दोनों सही है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए और बी। तो दोस्तों ये थे आपके 100 क्वेश्चन जो एनसीईआरटी बेस्ड थे और हम सभी लोगों ने इन 100 क्वेश्चन को पूरा किया। और आप सभी लोग जितने लोग हैं अपने जानने वाले लोगों के लिए एनसीईआरटी बैच के बारे में इंफॉर्मेशन दे। और गोल्ड बैच में जितने लोगों ने आज अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा किया है, हम उनसे मिलेंगे कल सुबह 10 बजे। कल आपकी 10 बजे क्लास होगी और इस 10 बजे की क्लास में हम सभी लोग पढ़ रहे हैं लोअर बॉटनी, और लोअर बॉटनी में हमने क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रायोफाइट पढ़ाया है, क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रायोफाइट पढ़ाया है। और कल हम लोग पढ़ेंगे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ ब्रायोफाइट। जो गोल्ड बैच के लोग हैं, ओल्ड बैच के लोग हैं, माइंड मैप बैच के लोग हैं, एग्जाम ओरिएंटेड बैच के लोग हैं, जैसे ही इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस कंप्लीट हो जाएगा तो क्लासिफिकेशन और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस आपके बैच में शेयर कर देंगे। Don't worry, be happy. आज के लिए इतना। क्वेश्चंस कैसे थे, एनसीईआरटी क्या हेल्प कर सकती है, इस बारे में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे और अपनी बताने की कोशिश करेंगे क्वेश्चंस का लेवल क्या था। और जो लोग केवीएस वाले हैं वो सभी लोग जुटे रहें, जम के पढ़ते रहें। All the best, thank you, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद।